Subscribe करें हमारा यूट्यूब चैनल, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे आगे आने वाले सभी यूट्यूब अपडेट्स, वीडियोस, नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।
नमस्कार आप सभी विद्यार्थियों को परिष्कार परिवार में आप सभी का हार्दिक स्वागत। मैं डॉक्टर किरण शर्मा। आपकी बोर्ड की परीक्षाएं प्रारंभ हो गई है और आप अपनी परीक्षाओं में बिल्कुल तैयारी के साथ जुटे पड़े हैं और आप अपने अपने विषय के अकॉर्डिंग जो है विषय को पढ़ते जा रहे हैं, अपनी तैयारी को दुरुस्त करते जा रहे हैं। हिंदी साहित्य के विद्यार्थियों की जो परीक्षा दस अप्रैल को है, उस परीक्षा के लिए आप सभी को अग्रिम शुभकामनाएं। और उन सब विद्यार्थियों के लिए कुछ हम मॉडल पेपर लेकर आए हैं। उस मॉडल पेपर के थ्रू आप अपनी तैयारी को और भी अच्छा कर सकते हैं। जहाँ कमी रह गई है विद्यार्थियों को, जहाँ लगता है कि मेरा ये पक्ष कमजोर रह गया है, वो और भी आप तैयार कर सकते हैं और अपना अच्छी तरह से हंड्रेड परसेंट देकर आउटपुट आप अच्छे मार्क्स लेकर आ सकते हैं। तो परिष्कार परिवार जो है आपके लिए हिंदी साहित्य का जो है मॉडल पेपर लेकर आया है। उस पेपर में अगेन आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ। चलिए बात शुरू करते हैं। पेपर पैटर्न से तो आप रूबरू हैं ही, क्योंकि आपने अपनी अर्धवार्षिक परीक्षाएं दी है। आपको पता है कि कैसे प्रश्न आपको मिलने वाले हैं, क्या विषय वस्तु आपको लिखनी है, कितने अंकों के लिए लिखनी है, कितनी शब्द सीमा में लिखनी है, ये सब आपको मालूम है। बस इस प्रश्न पत्र के माध्यम से हम फिर से अपनी तैयारी को सुदृढ़ कर लेंगे, मजबूत कर लेंगे, ताकि परीक्षा में हमें फुल में से फुल मार्क्स मिल जाएं। क्योंकि आजकल बोर्ड की परीक्षाओं में विद्यार्थियों के सौ में से जो है वो पिचानवे, छियानवे, सत्तानवे ऐसे मार्क्स विद्यार्थियों को मिलते हैं। तो उन सभी विद्यार्थियों को फिर से पुनः अग्रिम शुभकामनाएं। स्टार्ट करते हैं। देखिए, पेपर को स्टार्ट करने से पहले हम लोग जो है अपने अंक भार को देख लें कि किस तरह के अंक भार के साथ हमें जो है वो प्रश्न मिलने वाले हैं। तो प्रश्नों का जो टाइप है वो किस प्रकार रहेगा आपकी प्रश्न पत्र में, ज्ञान से संबंधित, अवबोध से संबंधित, अभिव्यक्ति और ज्ञानोपयोग से संबंधित प्रश्न और मौलिकता और कौशल, इनसे संबंधित आपको प्रश्न मिलेंगे। वो भी आपको बताया गया है। देखिए, अंक भार ज्ञान के सोलह का है और अगर हम अवबोध की बात करें तो तैंतीस जो है वो अंक भार रहेगा। यहाँ पर अभिव्यक्ति और ज्ञानोपयोग का जो है वो कितना रहेगा, तेईस। मौलिकता कौशल जो है वो कुशलता को लेकर बात की जाएगी तो आठ नंबर और अस्सी नंबर के लिए आपको अपना पेपर देना है। चूंकि पेपर होगा तो हंड्रेड मार्क्स का, लेकिन अस्सी अंक का आपको प्रश्न पत्र मिलेगा और बीस सत्रांक के रूप में आपके विद्यालयों से आपके मार्क्स जो है वो भेजे गए हैं। बीस में से जितने भी मार्क्स आपको मिलेंगे, प्रतिशत के रूप में भी यहाँ पर पूरा आपको ब्यौरा दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, अब प्रश्नों के प्रकारवार, अंकवार बिल्कुल आपको मालूम होना चाहिए कि किस किताब से और किस रूप में हमें प्रश्न मिलने वाले हैं, उसी के अनुरूप आपने अपना अध्ययन किया है। पुनः एक बार देख लेते हैं। देख लीजिए, वस्तुनिष्ठ प्रश्न मिलने वाले हैं आपको, बारह प्लस छह का है तो बारह तो आपको मिलेंगे आपके गद्यांश और पद्यांश में से प्रश्न मिलने वाले हैं। उसके बाद छह प्रश्न आपको रिक्त स्थान की पूर्ति वाले मिलेंगे, वो कुल मिलाकर आपको जो है वो अट्ठारह प्रतिशत रहेगा। अंक प्रति प्रश्न एक रहेगा ही आपका। इसके बाद अति लघुत्तरात्मक प्रश्नों की संख्या बारह रहने वाली है अंक जो प्रति प्रश्न है वो एक और बारह। इस तरह से आगे बढ़े। लघुत्तरात्मक बारह प्रश्न आपको मिलने वाले हैं, उनके अंक भी दिए गए हैं, प्रतिशत में भी आपको पूरा जो है ये ब्यौरा दिया गया है, जिसका अध्ययन आपने बहुत अच्छी तरह से कर लिया होगा। हम तो बस यहाँ पर एक बार पुनः रिवीजन कर रहे हैं। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आपको तीन मिलने वाले हैं, इसका यहाँ पे फॉर्मेट भी दिया गया है और कुल अंक प्रतिशत वो दस प्रतिशत आपके लिए रखता है। नेक्स्ट हम बात करें तो निबंधात्मक प्रश्न आपको पाँच, पाँच और छह नंबर के लिए यहाँ पर मिलने वाला है और संभावित समय भी आपके प्रश्नों के आगे लिखा गया है कि आपको कितने संभावित समय में पूरा करना है। आपकी परीक्षा का समय आप सभी को मालूम है कि तीन घंटे पंद्रह मिनट रहने वाला है, उसमें आपको अस्सी नंबर का पेपर पूरा करना है। चलिए शुरू करते हैं, आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर विषय वस्तु की हम बात कर लें तो आपको जो है दो जो पैराग्राफ मिलेंगे, एक तो गद्यांश होगा, एक पद्यांश होगा, अनसीन होगा, अपठित होगा जो आपने पहले नहीं पढ़ा है, उसमें से आपको प्रश्न मिलने वाले हैं। उसके बाद रचना निबंध जो है वो आपको मिलेगा। अभिव्यक्ति और माध्यम में से आपको जो है वो दस अंक भार के जो है वो प्रश्न मिलने वाले हैं। इसके साथ ही काव्यांग परिचय में आपके आठ अंक भार रखने वाले प्रश्न आपको मिलेंगे। आपकी पाठ्य पुस्तक जो अंतरा भाग दो है, चाहे वो पद्य की हो चाहे वो गद्य की हो, इस तरह से आपको है वहां पर से भी प्रश्न मिलने वाले हैं। और पाठ्य पुस्तक अंतराल दो, इसमें से भी जो पाठ आपके लगे हुए हैं उसमें से भी आपको प्रश्न मिलेंगे। तो कुल ब्यौरा, कुल योग आपके सामने प्रस्तुत है कि कितने अंक के लिए हमें पुस्तक को पढ़ना है और हमें अपनी तैयारी पूरी करके जानी है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं अपने प्रश्न पत्र की। आपने अर्धवार्षिक परीक्षा दी है, आप सभी को मालूम है आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है, आपने बहुत सारे मॉडल पेपर का अध्ययन भी कर लिया है। आपको पता है कि आपको सबसे पहले जो है वो अपठित पद्यांश मिलेगा। अपठित पद्यांश जो है वो आपके छह प्रश्न उसमें से ऑब्जेक्टिव आपको मिलने वाले हैं और छह प्रश्न जो मिलेंगे वो इसी पैराग्राफ में से मिलेंगे। यानी कि पद्यांश में कोई कविता, किसी भी आपके जो है वो कविता, दीर्घ कविता, कोई भी एक अंश आने वाला है, उन पंक्तियों को पढ़कर आप जो है इनका उत्तर देंगे। आपके सामने जो है वो मैत्री की राह बताने को, सबको सुमार्ग पर लाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को, भगवान हस्तिनापुर आए, पांडव का संदेशा लाए, दो न्याय अगर आधा दो, पर इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल पांच ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम। इसके बाद देखते हैं, देखिए, हम वही खुशी से खाएंगे, परिजन पर असी न उठाएंगे, दुर्योधन वह भी न दे सका, आशीष समाज की ले न सका, उल्टे हरि को बांधने चला, जो था असाध्य साधने चला, जब नाश मनुष्य पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है। तो ये कविता के अंश है। अब यहाँ से आपको ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के उत्तर सही देने हैं, इसीलिए आप अपने जो पद्यांश मिलेगा, जो गद्यांश मिलेगा, उसे दो तीन बार जरूर रीड आउट कर लीजिएगा समय और धैर्य के साथ, ताकि आपके जो बारह प्रश्न आपको अपठित गद्यांश और पद्यांश में से मिलने वाले हैं उसमें से आप कोई प्रश्न का उत्तर गलत नहीं करें और वो बारह के बारह अंक आप बिल्कुल सहेज कर अपने अधिकार में कर लें। चलिए आगे बढ़ते हैं, कैसे प्रश्न आपको मिलेंगे। प्रस्तुत पद्यांश का उचित शीर्षक है।
ऐसा प्रश्न जरूर आपको मिलेगा, चाहे वो गद्यांश का हो चाहे वो आपके पद्यांश का हो। जो भी पैराग्राफ आपको दिया गया है उसका शीर्षक आपसे जरूर पूछा जाएगा, या जो हमें जो मिला है पद्यांश यहाँ पर हम देख रहे हैं कि भाई क्या है उसका उचित शीर्षक क्या होगा। चार आपको जो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसमें से कृष्ण का जो मैत्री प्रस्ताव, कृष्ण जो है वो हस्तिनापुर राज्य में क्या लेकर आते हैं, धृतराष्ट्र के सामने क्या लेकर आते हैं, जो पांडवों का मैत्री संदेश लेकर आते हैं, वही इसका शीर्षक और वही इसमें मूल बात कही गई है। तो कृष्ण का मैत्री प्रस्ताव इसका शीर्षक हो जाएगा पद्यांश का। आगे बढ़ते हैं, देखिए नेक्स्ट, पांडव संदेश में कितने गांवों को देने का उल्लेख जो है वो किया है कि भाई कितने गांव पांडव को दे देने चाहिए, दो, तीन, पाँच, छह। आपने अभी पढ़ा भी था, तो वहां पर आपको पांच गांव जो है इसके सही उत्तर के रूप में मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए दुर्योधन किसका आशीष न ले सका, यानी कि दुर्योधन वो पांच गांव भी न दे सका और वो जो है किसका आशीष नहीं ले सका, किसकी सद्भावना ही नहीं ले सका, माता पिता पितामह समाज। तो आपने उस पद्यांश में देखा कि समाज जो है वहां पर लिखा हुआ है, तो सही उत्तर समाज हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। देखिए असाध्य का विलोम शब्द है। अब आपके उस पैराग्राफ में से आपको व्याकरण से संबंधित कोई प्रश्न मिल सकता है, कोई विलोम शब्द मिल सकता है, कोई आपके समास का मिल सकता है, कोई आपके प्रत्यय का मिल सकता है, तो आप ध्यान से उसे पढ़िएगा और उत्तर दीजिएगा वहां पर आपके उस पैराग्राफ में से। विवेक, साध्य, विध्वंस और मनुज, तो असाध्य का सही उत्तर क्या हो जाएगा हमारे यहाँ पर, साध्य हो जाएगा। तो देख लीजिए सही उत्तर हमारा साध्य हो गया है। फिर आगे बढ़ते हैं, देखिए अगला प्रश्न देखते हैं। भगवान पांडवों का संदेश लेकर जाते हैं, मिर्जापुर जाते हैं, दिल्ली जाते हैं, हस्तिनापुर जाते हैं या फिर पांचाल प्रदेश जाते हैं। तो अभी हमने पढ़ी और हमने उस पद्यांश में इन पंक्तियों को देखा भी कि भाई हस्तिनापुर जाते हैं, तो सही उत्तर हमारा हो गया। चलिए हम अपने पैराग्राफ के इस पद्यांश के जो है अंतिम पड़ाव की ओर चलते हैं और अंतिम प्रश्न है हमारा, हरि को किसने बांधने का प्रयास किया? तो हरि को दुर्योधन ने बांधने का प्रयास किया, जो असफल प्रयास वो करता है, तो दुर्योधन इसका सही उत्तर हो जाएगा। इस तरह आपको जो पद्यांश मिलेगा उसमें से छह प्रश्न आपने सॉल्व किए और आपके छह अंक पूरे आपके आ गए हैं। चलिए अगले हम जो है पैराग्राफ की ओर बढ़ते हैं और वो पैराग्राफ हमें किस रूप में मिला है, अपठित गद्यांश के रूप में वो हमें मिला है। अपठित गद्यांश को आप बिल्कुल दो बार अच्छे से पढ़ेंगे, फिर आप सटीकता से सही उत्तर देते चले जाएंगे। और ये तो निश्चित है, जो नहीं पढ़ा है वो अगर आपको मिल रहा है तो सारे प्रश्न उसी में से आएंगे, इसलिए आसानी से आप छह प्रश्नों का दो बार पढ़ने के बाद धैर्य के साथ पढ़िएगा, अंडरलाइन कीजिएगा मुख्य मुख्य विषय वस्तु को और प्रश्नों के उत्तर के साथ आप सही उत्तर लगाइएगा। चलिए पैराग्राफ है, संसार के विकसित देश जैसे जापान, अमेरिका और जो है रूप तथा जर्मनी आदि समृद्धशाली कैसे बने? निश्चय ही कठोर परिश्रम द्वारा, यानी कि परिश्रम की बात यहाँ पर हो रही है, परिश्रम भी कैसा? कठोर। जिस राष्ट्र के लोग दृढ़ संकल्प तथा परिश्रम पूर्वक कर्म में लीन हैं, उनकी उन्नति तथा प्रगति अवश्य संभावी है। बिल्कुल, परिश्रमी व्यक्ति विश्वास पूर्वक मार्ग की बाधाओं को हटाता हुआ निरंतर अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर रहता है, यानी कि जो क्या कर रहा है, परिश्रम कर रहा है, विश्वास पूर्वक बढ़ रहा है। जो परिश्रम से जी चुराता है वह सदा दीनहीन ही बना रहता है।
संसार में जितने भी महापुरुष हुए हैं उनकी महानता के पीछे उनका कठिन जो है परिश्रम ही रहा है। आगे फिर देखते हैं इस पैराग्राफ को, चाहे न्यूटन और रमन जैसे वैज्ञानिक हो या शेक्सपियर और टैगोर जैसे कवि, राक फेलर और बिरला जैसे व्यापारी हो, लिंकन और गांधी जैसे जन नेता हो, सभी ने अपने अपने क्षेत्र में कठोर संघर्ष तथा अथक परिश्रम किया है। अब ये आपको एक पैराग्राफ मिल गया, इसके छह प्रश्न आपको सही उत्तर के रूप में देने हैं। तो देखिए सबसे पहला प्रश्न, प्रस्तुत गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक है, तो क्या हो जाएगा? चार ऑप्शन आपके सामने है और शीर्षक को पढ़कर और जो है वो हम कंसंट्रेट करेंगे। पूरा पैराग्राफ पढ़ने के बाद हमें यही समझ में आ रहा है कि परिश्रम का जो महत्व है उस पर इसमें बात की गई है। इन चारों की अपेक्षा मूल बात जो उभर कर आई है, परिश्रम के महत्व की बात हमारे सामने आ रही है, हमने टिक लगाया। आगे बढ़ते हैं, देखिए अगला प्रश्न हमारा, किसी भी राष्ट्र के विकसित होने का मूल रहस्य है कठोर परिश्रम, दृढ़ संकल्प, मार्ग की बाधाओं को दूर करना या विश्वास। तो देख लीजिए इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। इसका उत्तर हो जाएगा कठोर परिश्रम के द्वारा ही हम क्या कर सकते हैं, किसी भी राष्ट्र को जो है वो विकसित कर सकते हैं। अगला प्रश्न हमारा, कठोर परिश्रम से सफलता मिलती है, लक्ष्य प्राप्ति का विचार करने में, संकल्प करने में, महान बनने का सपना संजोने में या फिर महान और समृद्धशाली बनने में। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? महान और समृद्धशाली बनने में जो है वो कठोर परिश्रम से ही सफलता प्राप्त की जा सकती है। आगे बढ़ें, अगला प्रश्न है, जो परिश्रम से जी चुराता है वह सदा दीनहीन बना रहता है, से तात्पर्य है। चार ऑप्शन आपके सामने है और चारों ऑप्शन में से जो है वो सही उत्तर हमारा क्या हो जाएगा? परिश्रम न करने वाला कभी सफल नहीं होता है और वो गरीबी भरा जीवन ही गुजारता है। जिसके जीवन में आलस्य है, जो परिश्रम नहीं करता है, मेहनत नहीं करता है, वो हमेशा ही अपना जीवन जो है वो गरीबी में गुजारता है। ये इसका सही उत्तर हो गया। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं तो देखिए दीनहीन में समास है। आपसे व्याकरण से संबंध रखने वाले प्रश्न भी उस पैराग्राफ में से आपसे पूछे जाएंगे। तो दीनता से हीन है जो कर्मधारय समास, दीनता की हद तक हीन है जो कर्मधारय समास, दीन और हीन द्वंद्व समास, दीनता से हीन तत्पुरुष समास। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? दीन और हीन जो है वो द्वंद्व समास के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट, अगला अंतिम प्रश्न हमारा, कौन सा व्यक्ति लक्ष्य की ओर अग्रसर रहता है? तो चार आपके सामने यहाँ पर व्यक्ति है। कौन सा व्यक्ति लक्ष्य की ओर अग्रसर रहेगा? परिश्रमी, कमजोर, आलसी, महापुरुष। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? परिश्रमी व्यक्ति जो होता है वो अपने लक्ष्य की ओर हमेशा अग्रसर रहता है। तो छह नंबर के लिए आपके पद्यांश में से आपको प्रश्न मिले, टोटल आपको बारह प्रश्न मिलेंगे, छह आपके गद्यांश के, छह पद्यांश के, बारह अंकों का जो है वो प्रश्न पत्र हमने सॉल्व कर लिया है। आगे बढ़ते हैं, देखिए नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करने वाले छह प्रश्न मिलेंगे और सारे प्रश्न जो है वो एक एक अंक का है। तो देखिए अब ये जो प्रश्न है आपके काव्यांग परिजात में से भी मिल जाएगा आपको, यहाँ पर आपको अलंकारों से संबंधित भी मिलेंगे प्रश्न, देखिए किस रूप में। आगे बढ़ते हैं, काव्य की आत्मा रस का उत्कर्ष बढ़ाने वाले तत्वों को क्या कहते हैं? डैश कहते हैं। क्या लिखेंगे यहाँ पर आप जो है सही उत्तर हमारा काव्य गुण, चूंकि काव्य गुण, काव्य दोष, छंद, आपके रस, अलंकार, ये सब पाठ्यक्रम में है, तो इसी के लिए आगे बढ़ेंगे। देखिए हम फिर काव्य सौंदर्य का अपकर्ष करने वाले तत्व को ऑब्वियसली क्या कहेंगे हम, जो अपकर्ष कर रहे हैं उनको हम काव्य दोष कहेंगे। तो इस तरह से इनका उत्तर हो गया। और आपके ये फिलिंग द ब्लैंक्स कहीं से भी आ सकते हैं। आपने अपना अध्ययन पूरा कर लिया है तो छोटी से छोटी चीज भी अब आपको लगता है कि मेरा ये अध्ययन थोड़ा सा शेष रह गया है, मुझे और देखना है, तो उसका रिविजन भी आप कर लीजिए। प्रश्न आपको इस रूप में मिलेंगे वहां। किसी वर्ण के उच्चारण में जो अवधि लगती है उसे क्या कहते हैं? ये छंदों से संबंध रखने वाला प्रश्न है और इसका उत्तर हो जाएगा उसे मात्रा कहते हैं। नेक्स्ट, हे प्रभु आनंददाता ज्ञान हमको दीजिए, शीघ्र सारे दुर्गुणों को दूर हमसे कीजिए, उपयुक्त पद में कौन से छंद का प्रयोग किया गया है? तो छंद के प्रश्न भी आपको मिलेंगे। तो हमारा सही उत्तर हो जाएगा गीति का छंद का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को हम देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, एक शब्द के माध्यम से अनेक अर्थों की व्यंजना होने पर अलंकार होता है। तो आपको अलंकार से संबंध रखने वाले प्रश्न भी मिलेंगे। तो देखिए यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा, श्लेष, यानी कि शब्द एक है लेकिन उसके अनेक अर्थ चिपके हुए हैं और चिपका होने का अर्थ ही यहाँ पर श्लेष अलंकार हो जाएगा। तो सही उत्तर श्लेष अलंकार हो गया। नेक्स्ट देखिए, अंबर पनघट में डुबो रही, ताराघट उषा नागरी में अलंकार है। अब यहाँ पर आपको एक पंक्ति दी गई है, उस पंक्ति में जो है वो कौन से अलंकार का प्रयोग किया गया है? तो हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा, यहाँ पर रूपक अलंकार हो जाएगा। भाई अंबर रूपी पनघट में तारा घट उषा नागरी, जो चतुर उषा रूपी नायिका है वो अपने घड़ों को क्या कर रही है, भिगो रही है, डुबो रही है। आगे बढ़ते हैं, देखिए आपके जो है छह प्रश्न यहाँ पर रिक्त स्थानों की पूर्ति के कंप्लीट हो गए। ऐसे आपको यहाँ पर काव्य गुण, दोष, छंद, अलंकार और जो है वो छंदों से इस तरह के प्रश्न आपको मिलने वाले हैं। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। अब निम्नलिखित अति लघुत्तरात्मक प्रश्नों के उत्तर एक पंक्ति में दीजिए। ये भी आपको जो है वो 12 प्रश्न मिलेंगे और सारे प्रश्न एक एक अंक के हैं। अब ये आपका मिक्सअप है, कहीं से भी आपको प्रश्न मिल सकते हैं पूरे सिलेबस में से। तो पहला प्रश्न है, देखिए अनुप्रास अलंकार को समझाइए। अनुप्रास अलंकार की परिभाषा आपको आती है कि जब जहां पर एक ही वर्ण या वर्ण समूह की जब आवृत्ति बार बार होती है तो वहां पर कौन सा अलंकार हो जाता है, अनुप्रास अलंकार हो जाता है। तो ये आपको अलंकार का जो अनुप्रास अलंकार का उदाहरण याद है तो वो उदाहरण भी लिख सकते हैं, नहीं तो आपसे जो है समझाइए लिखा गया ये लिखिए। आप इसके लिए भगवान, बुरी, भीति हटाइए ऐसा लिख सकते हैं। और जहां पर छंदों का प्रयोग किया गया है उसका प्रयोग भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। चलें आगे, यानी कि वर्णों की आवृत्ति करने वाले शब्दों का प्रयोग यहाँ पर किएगा। आपने ऐसी जो पंक्तियां याद की है वो जरूर यहाँ पर लिखिएगा। आगे बढ़े, देखिए नेक्स्ट जो है ओज गुण में किन वर्णों का प्रयोग किया जाता है। तो ओज गुण में कैसे वर्णों का प्रयोग किया जाता है? जब हम गुणों की बात करते हैं तो गुणों में क्या होता है कि भाई तीन गुण है हमारे, माधुर्य गुण है, ओज गुण है और ओज गुण के साथ जो है वो प्रसाद गुण है, तीन गुण है। अब तीनों गुणों में कैसे वर्णों का प्रयोग किया जाता है, क्या प्रवृत्ति रहती है? तो हमारा जो ओज गुण है वो वीर रस के साथ प्रयोग में होता है, यानी कि वीरता का जब वर्णन किया जाएगा, जब क्रोध का, रौद्र का, इन सब का जब वर्णन चल रहा है साथ में, तो आप सभी जानते हैं कि कठोर वर्णों का, परुष वर्णों का यहाँ पर प्रयोग किया जाएगा, कोमल वर्णों का प्रयोग यहाँ पर नहीं किया जाएगा। ओज गुण की प्रधानता ये है ही। तो देखिए यहाँ पर ओज गुण में द्वित्व वर्ण यानी कि अपने क्रोध को, ओज को, ओजता को, वीरता को प्रकट करने के लिए द्वित्व प्रणाली वाले वर्णों का प्रयोग किया जाता है, परुष वर्णों का प्रयोग किया जाता है और संयुक्ताक्षरों का वर्णन किया जाता है। तो आप ऐसा लिखेंगे ओज गुण के बारे में। ऐसा किसी भी गुण के बारे में आपसे पूछा गया तो आप उन सब गुणों की विशेषताएं भी याद करके जाइएगा कि माधुर्य में जो है वो क्या रहता है, कोमलकांत पदावली रहती है और प्रसाद में जो है वो मध्यम प्रकार के जो भी इसकी विशेषता है गुणों की वो सब आप लिख कर आइएगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं। देखिए जनसंचार के विविध माध्यम कौन-कौन से हैं। जनसंचार आपके अनिवार्य हिंदी में भी है और साहित्य पढ़ने वाले विद्यार्थियों को भी इसमें से प्रश्न मिलने वाले हैं। तो आप लोग देखेंगे कि जनसंचार के कौन-कौन से माध्यम हैं। आप शुरू करेंगे आपके जो है प्रिंट मीडिया यानी कि मुद्रित माध्यम से शुरू करेंगे, उसमें आपके पत्र पत्रिकाएं आती हैं, समाचार पत्र आते हैं, उनके बारे में आप लिखेंगे। श्रव्य में आप रेडियो के बारे में लिखेंगे और श्रव्य दृश्य में टेलीविजन, इंटरनेट, इन सब माध्यमों का प्रयोग करते हुए आप अपने उत्तर को लिखेंगे। तो आपके सामने यहाँ पर जो है वो लिखा हुआ है, एक नंबर के लिए आपको लिखना है, बहुत ही सुंदर लेख के रूप में लिखना है, स्पष्ट रूप से लिखना है, हाईलाइट कीजिएगा कि क्या परीक्षक ने आपसे पूछा और किसका आप उत्तर दे रहे हैं। तो आपने श्रव्य में रेडियो, श्रव्य दृश्य में टेलीविजन, फिल्म, इस तरह से आप जो है वो सारे अपने प्रश्नों का उत्तर दीजिएगा। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। आलेख किसे कहते हैं? तो ये आपके जनरल हिंदी में भी आ सकता है और आपके साहित्य में भी प्रश्न आपको मिल सकता है। यानी कि समाचार पत्र पत्रिकाओं में समसामयिक घटनाओं को संपादकीय पृष्ठ पर जो है आधारित लेख जो वहां पर लिखा जाता है उसे ही आलेख कहते हैं। तो समाचार पत्र पत्रिकाएं हो गई, संपादकीय पृष्ठ पर समसामयिक घटनाओं पर आधारित लेख को हमने आलेख कहा है, ये हमने लिखा। इसके बाद देखिए फीचर किसे कहते हैं, इसका उद्देश्य क्या होता है। तो फीचर जो है वो एक तरह की विधा है जिसमें सुव्यवस्थित, सृजनात्मक और आत्मनिष्ठ लेखन को क्या किया कहा जाता है, फीचर कहा जाता है। ये पाठक को सूचना देता है, शिक्षित करता है, उपदेश देता है और कोई भी जो गलत कार्य हो रहा है उस पर हम कोई भी फीचर बनाकर प्रस्तुत कर सकते हैं और हम यहाँ पर सामान्य जन समूह को क्या कर सकते हैं, शिक्षित कर सकते हैं इसके माध्यम से। मनोरंजन तो है ही इस विधा का। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए सरोज स्मृति निराला ने किसकी स्मृति में रची, यानी कि आपको जो ये प्रश्न है वे अपने सारे पाठ्यक्रम में से मिलने वाले हैं और आपने देखा कि अंतरा में से आपको ये प्रश्न मिला है। सरोज स्मृति किसकी लिखी हुई है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने लिखा है। और सरोज स्मृति जो है वो पूछा गया आपसे किसकी स्मृति में रची, तो सरोज उनकी पुत्री का नाम है और उस पुत्री के निधन हो जाने पर इन्होंने एक लंबे शोक गीत के आधार पर जो है अपनी पुत्री की सारी यादों को, स्मृतियों को यहाँ पर जो है वो लिखा है। तो क्या उत्तर हो जाएगा इसका हमारा, निराला की सरोज स्मृति उनकी पुत्री सरोज की स्मृति में रचित एक शोक गीत है। बात समझ में आ गई। चलिए फिर अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। बड़ी बहुरिया की मां ने संवदिया के साथ क्या भेजा। अब ये संवदिया कहानी है आपकी, फणीश्वरनाथ रेणु की कहानी और बहुत ही मार्मिक कहानी है। संवदिया किसे कहते हैं, जो संदेश लेकर जाता है एक गांव से दूसरे गांव, उन्हें हम संवदिया कहते हैं। ये पहले के समय में जब इतनी आधुनिक गति से विकास नहीं हुआ था तब पत्र भेजने के लिए संवदिया का प्रयोग किया जाता था और जो संवदिया है वो संदेश को सुनकर उसी हाव भाव जिसमें वो संदेश जा रहा है, जैसा उसमें संदेश है उसी के अकॉर्डिंग जो है सामने वाले के प्रस्तुत करता था, सामने वाले के सामने। तो इस तरह का संदेश यहाँ पर संवदिया भी लेकर जाएगा। किसका लेकर जाएगा? बड़ी बहुरिया का लेकर जाएगा। और किसके लिए लेकर जाएगा? उस उनकी माँ के लिए जो उन्होंने उसमें लिखा था उसे वो लेकर जाएगा। और वहां पर वो अपने हाल से जो है वो अपने मुख से पूरी जो है गति और भाव के साथ उसे प्रस्तुत करेगा। तो जब वापसी होती है संवदिया की, तो जो बड़ी बहुरिया की जो माँ है वो उनके लिए क्या भिजवाती है उसी का वर्णन यहाँ पर करना है। बड़ी बहुरिया की माँ ने संवदिया हरगोबिन के साथ अपनी बेटी के लिए बासमती धान का चूड़ा भेजा। अब यहाँ पर जो है बिहार में जो है वो बासमती धान का चूड़ा एक जो है वो सुबह सुबह प्रातःकाल में नाश्ते में खाने वाला एक जो खाद्य पदार्थ है वो भेजती है वो अपनी बिटिया के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को हम देखते हैं। दुर्लभ बंधु नाटक की नायिका का क्या नाम है? तो आप देख लीजिए, दुर्लभ बंधु नाटक की नायिका का नाम पुरश्री है, जो शेक्सपियर के अंग्रेजी नाटक द मर्चेंट ऑफ वेनिस की नायिका पोर्शिया का हिंदी रूपांतरण है। छोटी से छोटी विषय वस्तु आपको याद करनी है क्योंकि एक अंक के लिए आपसे कहीं से भी प्रश्न आपका पूछा जा सकता है। नेक्स्ट देखिए, पद्मावत को कितने खंडों में विभक्त किया गया है? पद्मावत जायसी के द्वारा जो है वो लिखा गया एक जो है वो क्या है, प्रबंध काव्य है। अब जब प्रबंध काव्य के लिए आपसे पूछा गया है तो पद्मावत को कितने खंडों में विभक्त किया गया है? वैसे जब हम पद्मावत को पढ़ते हैं तो सत्तावन खंडों में इसकी पूरी कहानी का विभाजन किया गया है। आप ये भी लिख सकते हैं, साथ में आप ये भी लिख सकते हैं कि जो पद्मावत है वो दो खंडों में विभक्त है। पहला उसका जो है पूर्वार्ध भाग, दूसरा उत्तरार्ध भाग। पूर्वार्ध भाग में जो है रत्नसेन और पद्मावती के जो विवाह का प्रसंग है उन सबके जीवन को बताया गया है। इसका उत्तरार्ध पार्ट जो है, भाग जो है, उसमें अलाउद्दीन खिलजी और ऐतिहासिकता को लिया गया है। तो इस तरह भी आप इसका उत्तर लिख सकते हैं। याद हो परीक्षा में लिखने के लिए आप वैसा उत्तर वहां पर लिख कर आइएगा। पद्मावत को विद्वानों ने दो खंडों में विभक्त किया है। पूर्वार्ध, इसमें कवि ने राजा रत्नसेन और पद्मावती के विवाह तक की कथा का वर्णन किया है। उत्तरार्ध में ऐतिहासिकता है और अलाउद्दीन खिलजी जो है उसका वर्णन यहाँ पर किया गया है। तो यहाँ पर ये भी लिख दिया आपने। और डायरेक्ट आप लिख सकते हैं कि पद्मावत सत्तावन खंडों में इसकी कथा का विभाजन किया गया है। चलिए आगे बढ़ें। अगला प्रश्न हमारा, एक सफल नाटक की भाषा शैली कैसी होनी चाहिए? एक नंबर के लिए लिखना है तो एक सफल नाटक की भाषा शैली जो है सहज, सरल हो, प्रसंगानुकूल हो और पात्रानुकूल हो और पाठकों को समझने में आए, ऐसी भाषा शैली उसकी होनी चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, देखिए कैसे लिखे कहानी पाठ के आधार पर। कहानी के प्रमुख तत्वों का नामोल्लेख कीजिए। कहानी के तत्व आप सभी जानते हैं, उन सभी तत्वों का उल्लेख आपको यहाँ पर करना है, जैसे कथानक, पात्र योजना, संवाद, देशकाल या वातावरण।
भाषा शैली और उद्देश्य, इन सारे जो है वो आपको तत्वों का उल्लेख आप करेंगे एक नंबर के लिए। अगला प्रश्न है हमारा, लेखक ने बिस्कोहर की माटी पाठ में गांव के किस पक्ष का वर्णन किया है? ये आपके जो है वो अंतराल से लिया गया प्रश्न आया है प्रश्न पत्र में। तो देखिए, इस पाठ में ग्रामीण जीवन में प्रकृति के महत्व का वर्णन सर्वाधिक किया गया है, उसी के बारे में यहाँ पर पूरा है। बिस्कोहर की माटी जब आपने पढ़ा तो आपने वहां पर विभिन्न प्रकार के फूलों का, वहाँ के जो है वो फलों का और वहाँ पर जो पानी में तैरते हुए जो सांप है उन सब के नाम भी आपने देखे हैं। तो इस तरह से वहाँ के जीवन में प्रकृति के महत्व का वर्णन, उसका वर्णन यहाँ पर किया गया है। नेक्स्ट देखिए फिर आप, अब आपके सामने प्रश्न आ रहे हैं, निम्नलिखित लघुत्तरात्मक प्रश्नों के उत्तर अधिकतम 40 शब्दों में आपको देना है। तो देखिए फिर प्रश्न क्या है, आलेख लिखते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। अब आप समाचार पत्र के लिए अगर कोई आलेख लिख रहा है तो किन बातों की जानकारी उसे होनी चाहिए, क्या सावधानी उसे रखनी चाहिए। इसके लिए आलेख लिखते समय संबंधित विषय से जुड़े आंकड़ों व उदाहरणों का संग्रह करना चाहिए और लेखन से पूर्व विषय का चिंतन मनन करके विषय वस्तु का विश्लेषण करना भी इसमें आवश्यक हो जाता है। ऐसा आप लिखेंगे यहाँ पर दो अंक के लिए। अगला प्रश्न देखिए, एक समाचार पत्र के लिए संपादकीय का क्या महत्व है। आप देखते हैं कि जब आपके पास समाचार पत्र आते हैं, चाहे वो दैनिक भास्कर हो, चाहे आपके पास वो राजस्थान पत्रिका हो, तो वहां पर आप पेपर को पलटिए, फिर आपको जो है वो बाएं पेपर पर एक संपादकीय लेख मिलेगा। वहां पर संपादक जो होता है वो किसी भी समसामयिक मुद्दे पर जो है, ज्वलंत मुद्दे पर अपने विचारों को अभिव्यक्त करता है, तो वो संपादकीय आलेख कहलाता है। तो क्या महत्व है संपादकीय का महत्व देखिए, संपादकीय को समाचार पत्र की आवाज माना जाता है। यह एक निश्चित पृष्ठ पर छपता है, इसका पेपर जो निश्चित है, स्थान भी निश्चित है, वहीं पर ही छपेगा। आपने देखा होगा और जिन्होंने नहीं देखा वो देख लीजिएगा, उन्हें पता लग जाएगा कि डेली कोई ना कोई एक मुद्दा जो है वहां पर संपादकीय डेस्क से हमें मिलता है। यह समाचार पत्र को पठनीय और अविस्मरणीय बनाता है। संपादकीय से ही समाचार पत्र की गुणवत्ता निर्धारित की जाती है। आपने इसे संबंध रखने वाली और भी विशेषताओं को याद किया है तो वो भी आप परीक्षा में लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, कुटज को गाड़े का साथी क्यों कहा गया है। अब दो नंबर के लिए आपको लिखना है। कुटज जो है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का एक अच्छा निबंध है, ललित निबंधकार के रूप में इनको जो है वो प्रसिद्धि प्राप्त हुई है। आपने पाठ्यक्रम में पढ़ ही लिया होगा। जनरल हिंदी में जहां आपने शिरीष के फूल पढ़ा, वहीं आपके hindi sahitya में कुटज आपके पाठ्यक्रम में लगा हुआ है। गाड़े का साथी का मतलब हो गया कि भाई जब हमारी विपरीत परिस्थितियां हो, जब हमारे विपरीत दिन हो, तब हमारा जो साथी बनकर आता है, जो हमारी मदद करता है, उसके लिए ऐसा कहा गया है। तो कुटज को क्यों कहा गया है, क्या इसमें जो है निहित अर्थ व्यंजना छिपी हुई है, उसको उत्तर के रूप में लिखना है, दो अंक के लिए लिखना है। ये सारी सामग्री आपके पास उपलब्ध है, इसमें से जितना आपको याद हो पाए चालीस शब्दों के लिए उतना आप मैटर लिख कर आइएगा परीक्षा में, न ज्यादा न कम।
विषम परिस्थितियों में जो काम आए उसे गाढ़े का साथी कहते हैं। कुटज एक ऐसा ही साथी है जो कठिन दिनों में यक्ष के काम आया। ये प्रसंग जरूर आपने अपने निबंध में पढ़ा है। कालिदास ने अपनी रचना से जब रामगिरी पर्वत पर यक्ष को बादल से अनुरोध करने के लिए भेजा था तो वहां चारों तरफ सन्नाटा था, न कोई वनस्पति थी, न कोई घास फूस थी, केवल कुटज का पौधा था। उस समय में कुटज के फूल ही यक्ष के काम आए। ऐसे स्थान पर घास उपलब्ध नहीं थी। यक्ष ने कुटज के फूल अर्पित करके मेघ को प्रसन्न किया, इसीलिए कुटज गाड़े का साथी कहलाया। इसको अपने शब्दों में आप जैसा लिखना चाहें वैसे लिखने के लिए स्वतंत्र है। चलिए आगे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, संवदिया कहानी में संवदिया हरगोबिंद के चरित्र की विशेषताएं लिखिए। अब चारित्रिक विशेषताएं लिखनी है, इन चारित्रिक विशेषताओं को जरूर फ्लो चार्ट बनाकर लिखिएगा। पहले तो आप बता दीजिए कि फणीश्वरनाथ रेणु की संवदिया उनकी भाव प्रधान कहानियों में से एक है। इसके माध्यम से एक संपन्न परिवार में जो विधवा स्त्री की पीड़ा को अभिव्यक्त किया गया है। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि इस पीड़ा की अभिव्यक्ति कहानी के संवदिया पात्र के माध्यम से हुई है, जो कि संदेशवाहक के रूप में इस गांव में एक संदेश दूसरे संदेश दूसरे गांव तक पहुंचाने का काम करता था। तो एक गांव का एक सामान्य युवक है संवदिया, उसी ने कैसे संदेश भिजवाया और वो क्या संकल्प लेता है, आपने कहानी में पढ़ाई है। तो देखिए अब उस संवदिया की हम चारित्रिक विशेषताओं को देखते हैं। हरगोबिंद जिसका नाम है, तो यहाँ पर आप जो है पहले हेडिंग डालिएगा, फिर आप एक फ्लो चार्ट बनाइए जिसमें आप लिख देंगे बीच में हरगोबिंद की क्या है भाई चारित्रिक विशेषताएं। फ्लो चार्ट बनाकर आप दो नंबर के लिए जितनी विशेषताएं हैं उनको लिख दीजिएगा। चिंतनशील था वो, स्मरणशील था, तर्कशील एवं स्पष्ट वक्ता था, संवेदनशील भी था, उदार व्यक्तित्व था उसका और दायित्व निर्वाह करने वाला था। ये सारी विशेषताएं आप दो नंबर के लिए वहां पर लिखेंगे। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल और फणीश्वरनाथ रेणु में से किसी एक का साहित्यिक परिचय दीजिए। आपको यहाँ पर जो है अंतरा जो आपकी किताब है, तो चाहे आपके वो लेखक हो चाहे वो कवि हो, दोनों में से आपको किसी एक का क्या करना है, साहित्यिक परिचय लिखना है। यानी कि आपको प्रश्न आपके गद्य के लेखकों का भी मिलेगा और कवि परिचय वालों का भी मिलेगा। तो आप देखिए कि आपको दोनों के ही परिचय याद करने होंगे, चॉइस होगी, दो में से एक पर आपको लिखनी है। तो इस बार आपको आचार्य रामचंद्र शुक्ल और फणीश्वरनाथ रेणु में से किसी एक का साहित्यिक परिचय लिखना है और जो पिछली परीक्षा में आ चुका है बोर्ड की उसे आप याद मत कीजिएगा। इसके अलावा ये भी हो सकता है, कोई और भी हो सकता है, क्योंकि परीक्षक ने आपका पेपर तो सेट कर ही दिया है। तो आप थोड़ी थोड़े दो नंबर के लिए उनकी साहित्यिक विशेषताओं को जरूर याद कीजिएगा। पहले आप इस साहित्यिक विशेषता में जो भी ले रहे हैं, जिस भी कवि या जिस भी लेखक के बारे में लिख रहे हैं, उसके आप जन्म को जरूर देख लीजिएगा। जन्म तिथि याद हो तो सही लिखिएगा, नहीं तो जो है वो सन लिख दीजिएगा। जो भी याद है तो लिखिए, उनके बचपन का नाम आपको याद है तो वो लिखिएगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी साहित्य के जाने माने साहित्यकार है। चार अक्टूबर अठारह सौ चौरासी में उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले में स्थित अगोना नामक गांव में इनका जन्म हुआ।
अठारह सौ अट्ठासी में वे अपने पिताजी के साथ हमीरपुर जिले की राठ तहसील से मिर्जापुर आ गए तथा यहीं इनकी शिक्षा प्रारंभ हुई। बाल्यकाल से ही शुक्ल जी की अध्ययन के प्रति पर्याप्त लगन थी। सन 1901 में उन्होंने मिशन स्कूल से फाइनल की परीक्षा उत्तीर्ण की। जितना भी याद कर पाए उतना लिखिएगा, लेकिन हेडिंग जरूर डालिएगा आप जो भी बता रहे हैं। फिर कार्य क्षेत्र बता दीजिएगा। 1903 से 1908 तक ये जो है वो आनंद कादम्बनी नामक पत्रिका के सहायक संपादक के रूप में जुड़े रहे। 1904 से सन 1908 तक ये लंदन मिशन स्कूल में ड्राइंग के अध्यापक भी रहे, तो ड्राइंग भी अच्छी थी शुक्ल जी की। इसी समय में से उनके लेख भी विभिन्न पत्र पत्रिकाओं में छपने लगे। 1908 में काशी नागरी प्रचारिणी सभा ने इन्हें हिंदी शब्द सागर के सहायक संपादक की भूमिका या उसके कार्यभार को सौंपा। आचार्य शुक्ल जो हैं वो नागरी प्रचारिणी पत्रिका के संपादक भी रहे। सन 1919 में उन्होंने काशी हिंदू विश्वविद्यालय में हिंदी प्राध्यापक के पद पर भी नियुक्ति मिली। परिचय बड़ा हो गया, लेकिन आप जितना दो नंबर के लिए याद कर पाए याद कर लीजिएगा। फिर अब जो है इनका ये सारा जो है वो कृतियों का परिचय है, इसमें से आप मूल मूल याद कर लीजिएगा। अगर आपको सूर तुलसी जायसी पर इन्होंने जो कई आलोचनाएं लिखी इसे आप याद कीजिएगा। काव्य में अभिव्यंजनावाद ये याद कर लीजिएगा, याद हो जाए तो। रस मीमांसा याद कीजिएगा। चिंतामणि तो आपको याद हो ही जाएगा, इनके निबंधों का संग्रह है जो चार भागों में विभाजित अलग अलग रूप में छपा है। हिंदी साहित्य का इतिहास इन्होंने लिखा ही। ये सारी जो रचनाएं हैं वो आप याद कीजिएगा और कुछ आपको जो भी दो नंबर के हिसाब से याद हो जाए मुख्य मुख्य उनमें से याद कर कर आप परीक्षा हॉल में अपने अगर आपको कोई प्रश्न मिलता है तो जरूर लिखकर आइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऐसा आप अन्य लेखकों के बारे में भी याद करेंगे क्योंकि परीक्षा में तो हमें कुछ भी मिल सकता है। आगे बढ़ते हैं तो फणीश्वरनाथ रेणु आपके जो है अथवा में थे, इन पर याद हो तो आप इन पर लिख दीजिएगा। लिखना तो एक ही है, जो आपको बहुत अच्छे से याद हो उसी पर अपनी लेखनी चलाइएगा। रेणु हिंदी के जाने माने कथाकार हैं, आपके सामने सब कुछ लिखा हुआ है। चार मार्च उन्नीस सौ इक्कीस में बिहार के जो अररिया जिले में फार बिसगंज के ओराही हिंगना गांव में इनका जन्म हुआ और ये गांव पूर्णिया जिले में था। और मैला आंचल यानी कि आंचलिक उपन्यासकारों के रूप में इन्होंने जो है विशेष उपलब्धि को प्राप्त किया है। इनका मैला आंचल जो छपा था उन्नीस सौ चौपन में, वो सबसे पहला जो है वो आंचलिक उपन्यास है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो नेक्स्ट इनके जितने भी उपन्यास आए वो सब पढ़ती परी कथा हुआ, तो इन्होंने उपन्यास भी लिखे, इन्होंने जो है वो कहानियाँ भी लिखी है। तीसरी कसम कहानी भी इन्होंने लिखी है, उस पर एक फिल्म भी बनी थी। तो आपको जितने इनके उपन्यास, जितने इनके नाटक या जो भी निबंध जो इनके याद हो, काव्य कृतियाँ, वो सब आप लिखिएगा। पहलवान की ढोलक भी आपके पाठ्यक्रम में थी, जो आपने जनरल हिंदी में पढ़ी है, उसका उल्लेख भी कर सकते हैं। इन्होंने जो रिपोर्ताज लिखे हैं उन रिपोर्ताजों का भी आप वर्णन कर सकते हैं। सारा परिचय आपके सामने है, बस आपको जो याद है और जो सटीक रूप से दो नंबर के लिए चालीस शब्दों में आपको लिखना है वो जरूर लिखेंगे।
इसमें से आंचलिक कथा साहित्य की इन्होंने नींव रखी, इसका उल्लेख जरूर कीजिएगा। और सामाजिक यथार्थवादी परंपरा को आगे बढ़ाया। आंचलिक कथाकार के रूप में जाना जाता है और सारी बेबसी और पीड़ा को स्वयं भोगते से प्रतीत होते हैं। इनके कहानियों में हमें जो समाज मिलता है उसमें ऐसा दिखाई देता है। नेक्स्ट, ये इनकी जो है वो रचनाओं के नाम है, तो अगर प्रसिद्ध कहानी आपको याद है तो एक दो कहानियां याद कर लीजिएगा। और जो है इनके छह उपन्यास इन्होंने लिखे, इन्हें आप जरूर देखिएगा। और तीसरी कसम मैंने अभी आपको कहा ही कि इस पर एक फिल्म भी बन चुकी है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, इनके कहानी संग्रह भी आप देख ही लेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारा, मैंने देखा एक बूंद कविता की मूल संवेदना को स्पष्ट कीजिए। पिछली बार आपको दिशा कविता का जो है मूल भाव लिखना था, अब इसमें इस तरह आपको कोई भी कविता का मूल भाव लिखने के लिए आ सकता है। दो नंबर के लिए आएगा। दो नंबर में आप पूरे सार्थक शब्दों के साथ अच्छी तरह से किसी भी कविता का जो आपसे पूछा जाए सार, उसका उत्तर आप लिखिएगा। मैंने देखा एक बूंद किसकी कविता है, ये अज्ञेय की है। अब एक बूंद जब देखते हैं तो क्या है इसका सार? इसमें कवि ने दो अलग अलग प्राकृतिक बिंबों के माध्यम से जीवन के दार्शनिक महत्व को कुशलता से अभिव्यक्त किया है। कवि ने यहाँ सागर की उठती गिरती लहरों की झाग से उछलकर एक बड़ी बूंद जो है वो उठी, ऊपर उठी बूंद का एक अत्यंत सुंदर बिंब प्रस्तुत किया है। कविता में व्यक्त दूसरा बिंब अस्त होते सूर्य की लालिमा का है। दोनों ही बिंब के सामंजस्य से कवि ने जीवन की एक दार्शनिक व्याख्या प्रस्तुत की है। जीवन क्षण भंगुर है और जितने समय भी हमको जीवन मिला है उस जीवन में हमें कोई ना कोई सार्थक कार्य जरूर करना चाहिए। उससे हमारी लघुता या हमारे विशालतम होने का कोई जो है अर्थ नहीं रखता। हमारा जीवन हमें मिला है तो कोई ना कोई सार्थक कार्य हम जरूर कर कर जाए, यही इसका संदेश है। कवि ने स्पष्ट किया है व्यक्ति का शरीर और जीवन क्षणभंगुर होता है, नाशवान होता है, लघु यानी छोटा होता है, इसलिए व्यक्ति को जीवन में क्षण के महत्व को समझकर कार्य करना चाहिए। तो आप इस तरह से जो भी आपको कविता वहां मिलेगी परीक्षा में, आप उसका सार वहां पर लिखिएगा। आप एक दो बार और कविता का रिवीजन कर लीजिएगा, कोई भी कविता आपको वहां मिल सकती है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है हमारा, गुणधूर जटी वन पंचवटी पंक्ति में पंचवटी की तुलना किससे की गई है? तो आप सभी को ये तो पता चल ही गया है कि आपके जो आधुनिक कविताएं हैं उनमें से भी आपको सार लिखना है, ऐसा प्रश्न आपको मिलेगा। और आपके जो प्रश्न और लगे हुए हैं, आपके जो पाठ्यक्रम में और कवि हैं, वे उसमें से भी आपको प्रश्न मिलेगा। जो घनानंद है या फिर हम कहें केशव हैं या फिर तुलसीदास जी है, उनकी किसी पंक्ति को उठाकर भी आपको प्रश्न मिल सकता है। जैसा कि यहाँ पर आपको एक प्रश्न मिला है कि यहाँ पर जो वन पंचवटी है उसकी तुलना किससे की गई है और क्यों की गई है, उसका तुलनात्मक जो है वो आपको वर्णन यहाँ पर प्रस्तुत करना है। देखिए प्रश्न पढ़ते हैं। प्रश्न पढ़ने के साथ ही हम इसके उत्तर पर बात करते हैं। उक्त पंक्ति में कवि ने पंचवटी की तुलना धूर्जटी अर्थात भगवान शिव से की है। कवि का अभिप्राय यह है कि जिस प्रकार भगवान शिव सभी का कल्याण करने वाले हैं, उसी प्रकार पंचवटी भी बिना किसी भेदभाव के सभी मनुष्यों का कल्याण करने वाली है। पंचवटी में प्रवेश मात्र से ही पापी मनुष्यों को भी क्या प्राप्त हो जाता है, मोक्ष प्राप्त हो जाता है, ऐसा वर्णन यहाँ पर किया गया है। यानी कि जो पापी व्यक्ति है, जो बहुत सारे पाप करके भी अगर कोई वहां पर व्यक्ति जा रहा है तो उसके भी सारे पापों से, संकटों से उसे मुक्ति मिल जाती है और उसको मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। इसीलिए यहाँ पर वन पंचवटी की तुलना जो है वो किससे की गई है, भाई शिव से की गई है। जैसे शिव की आराधना करने से भक्त के सारे संकट दूर हो जाते हैं, उसी तरह वन उस पंचवटी में प्रवेश करने के बाद सारे पापियों को मुक्ति और मोक्ष प्राप्त हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा, फिर देखिए पहले हमने लेखक के परिचय की बात की, अब आपके सामने जो है वो कवि परिचय के रूप में आपको प्रश्न मिलने वाला है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और घनानंद में से किसी एक का साहित्यिक परिचय आपको प्रस्तुत करना है। यहाँ पर भी देख लीजिए, पिछली बार आपको विद्यापति मिला तो यहाँ पर हम घनानंद के परिचय में से देख रहे हैं, और यहाँ पर आपको जो है वो आधुनिक कविताओं के कवि में से प्रश्न मिल रहा है, तो यहाँ पर आप अपने अनुसार जो भी आपको सरल लगे, जिस पर आप बहुत अच्छी पकड़ रखते हैं, उन कवियों को याद कर कर जाइएगा। परीक्षा में दो नंबर के लिए आपको प्रश्न मिलेगा। अब हमने सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के जो है वो परिचय या साहित्यिक परिचय की हमने बात की यहाँ पर, तो वैसे ही आप इस यहाँ पर क्या लिखेंगे, निराला छायावादी काव्यधारा के प्रमुख कवियों में से एक है। उन्होंने काव्य एवं गद्य शैलियों में पर्याप्त साहित्य लिखा, गद्य भी लिखा और उन्होंने पद्य भी लिखा, और इन्हें रुद्र और महेश के नाम से भी जाना जाता है। सर्वस्मृति आपने अभी पढ़ी है अपने जो है वो पाठ्यकृति के रूप में, और आपके अनिवार्य हिंदी में भी निराला है, तो आप अच्छे से अध्ययन कर लीजिएगा। किंतु उनकी काव्य जो कृतियां अधिक लोकप्रिय हुई है वे कौन सी है उनकी कार्य कृतियां या काव्य कृतियां? निराला को मुक्त छंद का प्रवर्तक, छायावाद का रुद्र तथा महाप्राण आदि महाप्राण आदि उपनामों से भी इन्हें क्या किया गया है, संबोधित किया गया है। काव्य कृतियों की बात करें तो निराला की काव्य यात्रा का प्रारंभ 1920 के लगभग माना जाता है, जबकि उनकी पहली कविता जन्मभूमि प्रभा नामक पत्रिका में प्रकाशित हुई थी। आगे बढ़ते हैं, देखिए कुछ विद्वान जूही की कली कविता को जो है इनकी पहली कविता मानते हैं। इनका पहला कविता संग्रह अनामिका 1923 में प्रकाशित हुआ। इसका दूसरा संस्करण सन 1938 में प्रकाशित हुआ। उनका दूसरा कविता संग्रह परिमल 1930 में प्रकाशित हुआ। अणिमा, गीतिका, बेला, नए पत्ते ये भी इनके काव्य संग्रह हैं, इत्यादि काव्य संग्रह हैं। इन दोनों ही कविता संग्रहों में प्रकृति प्रेम, सौंदर्य चित्रण एवं रहस्यवादी कविताएं संकलित है। परिमल की कविताओं में छायावाद के साथ साथ प्रगतिवाद के तत्व भी विद्यमान हैं। आप ऐसे जो है वो जो भी आप परिचय याद कर कर जाएंगे उसे लिखिएगा, हाईलाइट कीजिएगा, अंडरलाइन कीजिएगा। क्या प्रमुख बात अपने परीक्षक को आप बताना चाहते हैं, सुंदर राइटिंग के माध्यम से और प्रेजेंटेशन के माध्यम से हाईलाइट कर दीजिएगा। नेक्स्ट देखिए फिर आप, घनानंद रीतिकाल की रीति मुक्त या स्वच्छंद काव्य धारा के अग्रणी कवियों में से एक है। ये आनंद घन नाम से प्रसिद्ध हैं। घनानंद का जन्म सन 1673 के आसपास हुआ माना जाता है। इनका प्रारंभिक जीवन दिल्ली तथा बाद का जीवन वृंदावन में बीता। ये जाति से कायस्थ थे। इनकी साहित्य एवं संगीत में असाधारण गति थी। कहा जाता है कि मुगल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीले के दरबार में मीर मुंशी थे और सुजान नामक नर्तकी पर ये आसक्त थे।
और प्रेम की पीर, प्रेम की पीड़ा के कवि के रूप में भी इनको जाना जाता है और वियोग वर्णन में इनका मन अधिक रमा है और इनके जैसा वियोग वर्णन किसी कवि ने नहीं किया है। कहा जाता है कि प्रेम साधना में काफी गहराई तक डूबकर बड़े-बड़े साधकों की कोटि में पहुंच गए थे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी तथा विश्वनाथ प्रसाद मिश्र के अनुसार इनकी मृत्यु मथुरा पर अहमद शाह अब्दाली के आक्रमणों के समय 1760 में हुई थी। घनानंद ने विपुल साहित्य सृजन किया है। उनके द्वारा रचित ग्रंथों की संख्या 41 मानी जाती है। इनकी प्रसिद्ध कृतियां जो है सुजान सागर, विरह लीला, कृपाकंड निबंध और रस केली वल्ली है। इस तरह से जो है जो भी इनकी रचनाएं आपको याद है, जो इनके बारे में आप मुख्य मुख्य बातें जानते हैं, आपको दो नंबर के लिए लिखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा प्रश्न है, फूल केवल गंध ही नहीं देते, दवा भी करते हैं। बिस्कोहर की माटी पाठ के आधार पर स्पष्ट कीजिए। तो फूल हमें गंध ही नहीं देते, हमारा उपचार भी करते हैं, दवा के रूप में भी इनका प्रयोग किया जाता है। पाठ के आधार पर आपको समझाना है। प्रस्तुत पाठ में लेखक ने गाँव में उगने वाले फूलों का वर्णन किया है। उन्होंने लिखा है कि फूल केवल गंध ही नहीं देते, दवा भी करते हैं। तात्पर्य यह है कि लोगों का मानना है कि फूल केवल अपने रंग तथा गंध के कारण ही पहचाने जाते हैं, परंतु लेखक की मान्यता है कि फूल केवल रंग और गंध के कारण ही महत्वपूर्ण नहीं है, अपितु उनमें अनेक औषधीय गुण भी पाए जाते हैं, इसलिए दवा के रूप में पर्याप्त महत्वपूर्ण है। वो जरूर लिखिएगा उदाहरण कि कौन-कौन से फूल जो हैं वो दवा के रूप में प्रयोग किए गए। भरभंडा नामक फूल का वर्णन किया गया है और बताया है कि इस फूल से निकलने वाला दूध आंखें आने पर दवा के रूप में काम में आता है। तो एक फूल का वर्णन आपने यहाँ पर कर दिया। दूसरा, इसी प्रकार नीम के जो फूल है वो चेचक के मरीज के इलाज में सहायक होते हैं। बेर के फूलों को सूंघने मात्र से ही बर्र तथा ततैये का डंक अपने आप झड़ जाता है। इस प्रकार लेखक ने इस पाठ में फूलों के औषधीय गुणों का भी वर्णन किया है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला प्रश्न हमारा, सूरदास की झोपड़ी जो है वो पाठ की मूल संवेदना को आपको लिखना है। इससे पहले आपको पिछली बोर्ड की परीक्षा में सूरदास की चारित्रिक विशेषता का मिला, अब ऐसा प्रश्न आपको मिल सकता है। तो क्या है इसकी मूल संवेदना? प्रेमचंद हिंदी साहित्य के उन महान कथाकारों में से है जिन्होंने हिंदी साहित्य को जनजीवन से जोड़ा, यथार्थ की जमीन पर स्थापित किया। उनके द्वारा रचित सूरदास की झोंपड़ी नामक पाठ उनके रंगभूमि नामक उपन्यास का अंश है। सूरदास इस पाठ का नायक है तथा वह एक अंधा भिखारी है। उसके दृढ़ एवं आत्मविश्वासपूर्ण व्यक्तित्व के माध्यम से लेखक ने आशावादी दृष्टिकोण बनाए रखने तथा कभी न हारने का संकल्प करने की प्रेरणा दी। इस पाठ की मूल संवेदना के प्रमुख बिंदु निम्नलिखित है, जो भी आपको महत्वपूर्ण लगे। यहाँ पर हमने तीन जो है पॉइंट मूल संवेदना के रूप में लिया है, आप उन्हें याद कर लीजिएगा और लिखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सूरदास यहाँ का मुख्य पात्र और सूरदास की झोंपड़ी पर भैरव आग लगा देता है और आग लगाई और उसके रुपए की थैली चुरा कर भी वो ले गया। तो पहले तो यहाँ पर है, लेकिन यहाँ पर जो है बताया गया है कि जब किस प्रकार ईर्ष्यावश व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को कष्ट पहुंचाने के लिए गलत कार्य करने को तत्पर हो जाता है, तभी तो भैरव ने सूरदास की झोंपड़ी पर आग भी लगा दी और जो है उसके पैसों की जो पोटली रखी हुई थी उसने जो जोड़ कर रखा था उसको भी चुरा कर ले जाता है।
यहाँ पर दूसरा संदेश या दूसरी मूल संवेदना ये है कि कभी भी हार न मानने का लेखक ने यहाँ पर संदेश दिया है। सूरदास की झोंपड़ी जल जाती है, उसका जीवन भर की जमा पूंजी भैरों के द्वारा चुरा ली जाती है, परंतु फिर भी सूरदास न तो धैर्य खोता है न ही वो निराश होता है। तो दूसरी मूल संवेदना हो गई। तीसरी, सूरदास एक अंधा भिखारी है, लाचारी और विवशता उसके जीवन के अभिन्न अंग है, परंतु मन से वह स्वयं को कभी विवश और लाचार अनुभव नहीं करता। उसके सारे अपने बिखर कर छिन-भिन हो जाते हैं, परंतु फिर भी वो हिम्मत नहीं हारता है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अब मूल संवेदना है, दो नंबर के लिए आपको लिखना है, जो आपको अच्छा लगे पॉइंट जिस रूप में आप प्रस्तुत करना चाहते हैं जरूर लिखिएगा। नेक्स्ट देखिएगा फिर आप, मालवा में जब सब जगह बरसात की झड़ी लगी रहती है तब मालवा के जनजीवन पर इसका क्या असर पड़ता है, अपना मालवा खाऊ उजाड़ सभ्यता पाठ के आधार पर स्पष्ट कीजिए। तो देखिए अब यहाँ पर क्या लिखना हमें इसका उत्तर, मालवा, वहाँ के पानी, वहाँ की नदियों के बारे में बहुत अच्छा वर्णन जो है किया गया है। इंदौर के आसपास की सारी नदियों का वर्णन है पूरे पाठ में, वहाँ की संस्कृति और वहाँ की जल, जो नदियों में जल है उसकी अधिकता से क्या प्रभाव होता है, आजकल नदियों का पानी क्यों सूखता जा रहा है, प्रदूषित क्यों हो रहा है, उन सब कारणों का विश्लेषण वहाँ पर किया गया है। तो देखिए, मालवा में जब सब जगह बरसात की झड़ी लगती है तब इस बरसात का मालवा के जनजीवन पर गहरा असर पड़ता है। मालवा की सभी नदियों में पानी का स्तर बढ़ जाता है, सभी नदी नाले पानी से लबालब भर जाते हैं। कभी-कभी तो बरसात का पानी घरों तक पहुंच जाता है और आवागमन में परेशानी होने लगती है। बरसात में मालवा के सभी फसलें जो हैं वो हरी भरी होकर लहलाने लगती है। इस प्रकार बरसात की झड़ी मालवा के जनजीवन को यदि थोड़ा बहुत बाधित करती है, दूसरी ओर उसे समृद्धिशाली भी बनाती है। तो ऐसा आपको उत्तर लिखना है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पहाड़ों में जीवन अत्यंत कठिन होता है। आरोहण पाठ के आधार पर स्पष्ट करना है पहाड़ों पर जीवन क्यों जो है कठिन हो जाता है, उन विपरीत स्थितियों का वर्णन यहाँ पर करना है। प्रस्तुत कहानी आरोहण पहाड़ी जीवन की कठिनाइयों, संघर्ष और चुनौतियों का यथार्थ चित्रण जो है प्रस्तुत करती है। इस कहानी से ये स्पष्ट रूप से ज्ञात हो जाता है कि पहाड़ी जीवन अत्यधिक कठिनाइयों और चुनौतियों से भरा होता है। इस कहानी के आधार पर पहाड़ी जीवन की निम्नलिखित कठिनाइयां सामने आती है। पहाड़ों पर द्रुतगामी यातायात के साधन उपलब्ध नहीं होते। वहां पहाड़ों के दुर्गम रास्तों पर चलने के लिए केवल पहाड़ी टट्टू ही उपलब्ध होते हैं। नेक्स्ट, पहाड़ों पर सड़क सड़क मार्ग बनाना अत्यंत कठिन होता है। वहां किसी भी पहाड़ी क्षेत्र में सड़क बनाने में भी समय लंबा लग जाता है। यही कारण है कि 11 वर्ष के लंबे समय में भी रूप सिंह के गांव माही में एक सड़क नहीं बन पाती, इसलिए लोगों के द्वारा अधिक से अधिक जो है कार्य करवाया जाता है। पहाड़ी क्षेत्र होने के कारण उर्वर भूमि का भी अभाव होता है, अतः कृषि उत्पादन भी न्यूनतम ही हो जाता है। ऐसी कुछ आपको वहां पर आने वाली विपरीत परिस्थितियों का वर्णन करना है। जो आपने पाठ में पढ़ा है वो आपके सामने है ही।
आगे बढ़ते हैं, देखिए सेवाग्राम प्रवास के दौरान लेखक भीष्म साहनी को कैसे कैसे अनुभव हुए, वर्णन सहित लिखिए। अब आपके सामने ये पूरा वर्णन लिखा गया है और सेवाग्राम प्रवास के दौरान भीष्म साहनी ने जिन जिन स्थितियों का वर्णन किया है वो आप देखेंगे और आपको तीन अंक के लिए लिखना है। क्या क्या उन्होंने वहां पर देखा, गांधी जी कैसे सात बजे घूमने निकल जाते थे, हमारे क्वार्टर के सामने से ही जाते थे और यदि वे चाहे तो उनके साथ घूमने जा सकते थे। लेखक को पहले से ही गांधी जी के दर्शन के लिए लालायित था। तो सभी वर्णन है। इसके बाद देखिए आप, जब उसे पता चलता है कि गांधी जी को बिल्कुल निकट से देखने और बातचीत करने का अवसर मिलने वाला है तो वह रोमांचित हो गया। वह सुबह सात बजे गांधी जी के आने पर अपने भाई के साथ समूह के साथ घूमने निकला। उनके भाई ने गांधी जी से उनका परिचय करवाया। लेखक ने उनकी रावलपिंडी यात्रा के माध्यम से गांधी जी से बातचीत शुरू की। रावलपिंडी का नाम सुनते ही गांधी जी ने उनसे कहा, वहां के मशहूर बैरिस्टर मिस्टर जॉन के विषय में भी पूछा। तो जो भी गांधी जी और उनका आपस का संवाद था वो आपको यहाँ पर जो है लेखनीबद्ध करना है। नेक्स्ट देखिए, फिर उनके सचिव महोदय देसाई आगे आ गए, रावलपिंडी यात्रा के रोचक किस्से सुनाने लगे। लेखक लगभग तीन सप्ताह तक सेवाग्राम में रहे। वे नित्य प्रति सुबह गांधी जी के साथ घूमते तथा शाम को प्रार्थना सभा में भी जाते। यहाँ उन्हें माँ जैसी कस्तूरबा के दर्शन होते थे और लेखक ने वहाँ एक जापानी भिक्षु के द्वारा चीवर वस्त्रों में गांधी जी के आश्रम की प्रदक्षिणा करके गांग बजाने और प्रार्थना सभा में आने का अद्भुत दृश्य भी देखा। तो जैसा जैसा उनको अनुभव हुआ वैसा वर्णन आपको लिखना है, जितना आप याद कर पाए। तीन अंक के लिए आप लिखेंगे ही, अपनी प्रस्तुति देंगे। दूसरा देवदास कहानी के शीर्षक की सार्थकता को स्पष्ट करना है। आपके अथवा में प्रश्न है, मल्टीपल चॉइस का प्रश्न मिलने वाला है आपको। ये बड़े प्रश्नों में चॉइस है, तो जो प्रश्न आपको बहुत अच्छा आता है ऐसा आप वहां पर प्रश्न अटेंड करेंगे जिसका उत्तर बहुत अच्छे प्रेजेंटेशन के साथ आप दे सकते हैं। प्रस्तुत कहानी का शीर्षक दूसरा देवदास पूर्णतः उचित और सार्थक है। यह शीर्षक कहानी में आदि से अंत तक व्याप्त है। कहानी की कथा वस्तु में रचा गया है। जिस प्रकार शरद चंद्र का देवदास अपनी पारों के लिए सारा जीवन मारा मारा फिरता रहा, वैसे ही संभव रूपी जो देवदास है अपनी पारों के लिए मारा मारा फिरता है। पारो की एक झलक उसे दीवाना बना देती है। वह उसे ढूंढने के लिए बाजार, घाट, यहाँ तक कि मनसा देवी के मंदिर तक भी हो आता है। उससे एक मुलाकात हो जाए इसके लिए मन्नत तक मांगता है। जब वह मिलती है तो लड़की का पारो नाम सुनकर जैसे उसकी खोज सार्थक हो जाती है, इसलिए वह अपने नाम के बाद देवदास लगाकर इसका संकेत भी दे देता है। दोनों के मध्य छोटी सी मुलाकात प्रेम का बीज अंकुरित कर देती है। यह मुलाकात उनके अंदर प्रेम के प्रति ललक तथा रूमानियत को दर्शाती है। देवदास ये नाम है जो प्यार में पागलपन प्रेमी के लिए प्रयुक्त किया जाता है। अतः दूसरा देवदास शीर्षक संभव की स्थिति को भली प्रकार से स्पष्ट कर देता है। जो भी आपने कहानी पढ़ी उस शीर्षक के बारे में, उस विषय वस्तु के बारे में जो भी आपसे पूछा जाए आप परीक्षा में लिखेंगे ही।
नेक्स्ट देखिए फिर आप, यही कारण है कि शीर्षक कहानी को सार्थकता देता है और आप अपने प्रश्न को बाइंड अप कर सकते हैं, पूरा कर सकते हैं। चाहे तो और भी आपको जो सरल लगे, शीर्षक की जो विशेषता बताना चाहते हैं उसे भी आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर सारा कंटेंट आप लोगों के सामने लिखा हुआ है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। भरत राम का प्रेम काव्यांश की शिल्पगत विशेषताओं का वर्णन कीजिए, यानी कि आपके सामने किसी भी कविता के शिल्पगत यानी कि आपसे कला पक्ष के सौंदर्य के बारे में भी पूछा जा सकता है, चाहे वो आपकी आधुनिक कविता का हो, चाहे आपके जितने भी कवि लगे हुए हैं, चाहे वो मध्यकाल के हो, चाहे आपके पूर्व मध्यकाल या उत्तर मध्यकाल, कहीं से भी आपको प्रश्न मिल सकता है। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है इसमें। तो भरत राम का प्रेम जो काव्यांश लगा हुआ है वो किसका है? तुलसीदास जी का है। तुलसीदास जी के बारे में परिचय में बताइएगा, सगुणोपासक राम भक्त कवि हैं। रामचरितमानस इनका जो है वो प्रबंध काव्य है ही, जिस उच्च आदर्श की स्थापना के उद्देश्य से लिखा गया उससे एक सशक्त झलक हमें यहाँ देखने को मिलती है और वो प्रसंग है हमारा भरत राम का प्रेम काव्यांश में देखने को मिलती है। ये काव्यांश भावप्रक्ष की दृष्टि से जितना सशक्त है, मर्म स्पर्शी है, प्रभावशाली है, उतना ही जो है वो प्रभावशाली है शिल्पकला की दृष्टि से भी है। इस काव्यांश की शिल्पगत विशेषताएं निम्नलिखित है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, देखते हैं प्रस्तुत काव्यांश की भाषा कौन सी है भाई? अवधी है, क्योंकि ये काव्यांश तुलसीदास की अपूर्व कृति रामचरितमानस का अंश है जो कि अवधी भाषा में लिखा हुआ है। ये आपने एक विशेषता लिखी। अब इसके बाद जब शिल्प की बात हो रही है तो आप जो है वो शब्दों की चर्चा कर लेंगे। तत्सम शब्द की यहाँ पर प्रधानता रही, और फिर उसके बाद जो है अगर यहाँ पर तद्भव शब्द मिल रहे हैं तो उनको लिख लेंगे। अलंकारों की बात करेंगे, छंद की हम बात करेंगे, यहाँ पर हमें काव्य गुण मिल रहा है तो उसकी बात करेंगे। जैसे संस्कृत के शुद्ध शुद्ध शब्दों का अद्भुत प्रयोग तुलसीदास की भाषा में अन्यतम विशेषता के रूप में सामने आता है। नीरज नयन नेह जल बाड़े पंक्ति में नेह और बाड़े शब्दों के अतिरिक्त शेष तीनों शब्द संस्कृत के अर्थात तत्सम प्रधान अवधी भाषा का इन्होंने प्रयोग किया है। ये तीनों शब्द इतनी सहजता और कुशलता से प्रयुक्त हुए हैं कि अवधी में कहीं भी आरोपित या जबरन इनका प्रयोग नहीं किया गया है। आगे बढ़ते हैं, देखिए, और तत्सम शब्दों का कवि ने यत्र तत्र अवधिकरण भी कर दिया है, अवधि में उन्हें बदल दिया है और ये सारे शब्द आपके सामने है ही। इसके बाद अनुप्रासात्मकता है यहाँ पर, यानी कि अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है तो वो भी आप हेडिंग डालकर लिखेंगे। पदमैत्री का सौंदर्य भी यहाँ पर विशेष रूप से है और ये जो है दोहा चौपाई शैली में लिखी गई है रामचरितमानस, तो आप इस छंद का भी उपयोग वहां पर कर सकते हैं, इसको भी आप लिख सकते हैं। तो शिल्प पक्ष लिखना है आपको अपने जितने भी अंकों का प्रश्न आपको मिल रहा है उसके लिए। फिर आगे बढ़ते हैं, देखिए बनारस कविता की मूल संवेदना का वर्णन कीजिए। फिर आपको प्रश्न मिला, तो चूंकि साहित्य का पेपर है तो जो भी कविता है, जो भी आपके पाठ लगा हुआ है उसके सार या उसके बारे में आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। बनारस कविता की मूल संवेदना, जब आपने बनारस कविता पढ़ी तो आपको मालूम है कि वहाँ पर जो बनारस है उसका हमारे सामने जो सौंदर्य है, उसका जो सांस्कृतिक वैभव है वो विशिष्ट है।
आज प्रगतिशील वैज्ञानिक एवं उद्योग प्रधान वातावरण में भी यह शहर अपनी प्राचीन परंपराओं से जुड़ा हुआ है। ये इसकी मूल संवेदना, ये हमें बताया गया है पहले दूसरे पैराग्राफ में। यहाँ की जीवन शैली में धर्म, रूढ़ियां, सांस्कृतिक एवं धर्म परंपराएं इस प्रकार घुली मिली है कि वे ही यहाँ के नागरिकों की जीवन शैली का पर्याय बन गई है। यह बनारस जो है अपनी परंपराबद्धता के कारण परिवर्तन को सहज रूप में स्वीकार नहीं कर पाता, उसके प्रति ये बिल्कुल उदासीन बना रहता है। उसका वर्णन भी आगे पैराग्राफ में किया गया है, उसको आपने लिखा। नेक्स्ट फिर यहाँ पर अनेक घाट है, इस घाट की यहाँ पर बात की गई है। दशाश्वमेध घाट जिसका जिक्र कवि ने किया है, यहाँ पर यह नदी भारत की धार्मिक आस्था का केंद्र भी है। यह माना जाता है कि इस नदी के घाट पर जिस व्यक्ति का अंतिम संस्कार किया जाता है मोक्ष प्राप्त होता है। कौन सी नदी की बात हो रही है? गंगा नदी की बात यहाँ पर हो रही है। और इस घाट पर अगर किसी का अंतिम संस्कार किया जाता है तो डायरेक्ट उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है, ऐसी भी मान्यता यहाँ पर है। और बनारस से बाहर के लोग भी गंगा घाट पर मृतक परिजनों की अस्थियां विसर्जित करने आते हैं। कवि ने स्पष्ट किया है कि गंगा नदी की पावनता से जुड़ी धार्मिक आस्था और विश्वास ही यहाँ की जीवन शैली का केंद्र बिंदु है। तो ये वर्णन तो आपने कर दिया, लेकिन अब दूसरे तीसरे पैराग्राफ में यहाँ पर जो कर्म कांड है उनका वर्णन किया जा रहा है। और लेकिन जो यहाँ पर निराश्रित व्यक्ति है उनके कल्याण के विषय में अभी भी बनारस उदासीन बैठा है, उसकी बात भी यहाँ पर की गई है। यहाँ पर अनेक सैकड़ों ऐसे बेसहारा लोग हैं जो मृत प्राय जैसा जीवन ढोते हैं और अंधेरी गलियों में रहते हैं। और लेखक ने अंत में लिखा है कि बनारस का जो जीवन है वो बहुत ही धीमी गति से आगे बढ़ता है। इस शहर के लोगों की गति इतनी धीरे है कि यहाँ सैकड़ों वर्षों से जो कुछ रखा है उस स्थान से जरा सा भी वो हिलता नहीं है। तो आपने बनारस कविता को पढ़ा, आप अपने जितने भी अंकों के लिए आपसे प्रश्न पूछा जाए उन शब्द सीमा में अपनी उस मूल संवेदना को समेटने का और लिखने का प्रयास कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए फिर आपके सामने पूरा जो है प्रश्न है कि शाम के समय या आरती के प्रकाश में अद्भुत जो है वो बनारस दिखाई देता है। स्पष्ट किया है कि हमें समय के साथ साथ अपनी जीवन शैली को जरूर बदलना चाहिए, नहीं तो जो है वो हम पीछे रह जाएंगे। तो पूरी तत्परता रखनी चाहिए। आश्रयहीन आश्रयहीन लोगों के लिए जो उपेक्षा भाव में प्रदर्शित हुआ है उसको यहाँ पर दूर करने की बात की गई है। जो पूरा सार है उसे पढ़कर आप अपने शब्दों में यहाँ पर लिखिएगा, कंटेंट आपके सामने है ही। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला प्रश्न हम देखते हैं। डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी के बिस्कोहर की माटी पाठ में बिस्कोहर के प्राकृतिक परिवेश का वर्णन। तो बिस्कोहर पाठ आपने पढ़ा, वहां पर कैसी प्रकृति है, पुष्पों के माध्यम से उसका वर्णन कीजिएगा। सारा हमने यहाँ पर उत्तर लिख दिया है, आप इसमें से देख लीजिएगा। आपको लगता है कि ये आप लिख सकते हैं और आप लिखना चाहते हैं तो आप हेडिंग डालेंगे वहां पर। देखिए पहले तो आप पैराग्राफ लिखेंगे, बिस्कोहर के प्राकृतिक परिवेश के बारे में हमको वहां पर बताया गया है और यहाँ पर पुष्पों के माध्यम से प्रकृति चित्रण, तो पहले पुष्पों का वर्णन आपने कर दिया। इसके बाद हम बढ़ते हैं कमल, कुमुद और सिंघाड़े के पुष्पों के सौंदर्य का वर्णन यहाँ पर किया गया है। नेक्स्ट देखिए फिर आप जो है वो पूरा यहाँ पर सारी जो है वो ढाई हरसिंगार के जूल घर के दरवाजे पर रख दी जाती थी पितृपक्ष में। इसके बाद यहाँ पर तौरी, लौकी, भिंडी, भटकटैया, इमली, अमरूद, कदम, बैंगन, कोट, हड़ा, शरीफा, आम के बौर, कटहल, बेल, अरहर, उड़द, चना, मसूर और मटर। सेमल के फूलों से भी गांव का परिवेश खिल उठता था। सरसों के फूलों की विशेषता, सारी बातें यहाँ पर कही गई है, उनको आप लिखिएगा। नेक्स्ट ऋतुओं के माध्यम से तो कौन कौन सी ऋतु का वर्णन यहाँ पर किया गया है, ग्रीष्म, शरद और वर्षा ऋतु में कैसा कैसा प्रकृति का वर्णन किया गया है। आकाश, चंद्रमा सभी अपने टोले का अंग लगने लगते थे। इमली के छतनार वृक्षों के अंतरालों में बिखरते हुए प्रकाश का वर्णन यहाँ पर किया गया है, पूरा पढ़ लीजिएगा। और चिलचिलाती धूप में लू लगने की घटनाएं भी यहाँ पर होती थी, उसका भी चित्रण है। आप अपने तीन अंक के लिए, चार अंक के लिए जितना प्रश्न आपको मिल रहा है, अंक सीमा और शब्द सीमा आपको लिखी हुई मिलेगी, तो उसके अकॉर्डिंग अपने प्रश्न के उत्तर को लिखिएगा। अब चूंकि आप देख लीजिएगा, पिछली बोर्ड की परीक्षा का प्रश्न पत्र भी अपने सामने रखिएगा और उसके अनुरूप आप अपना जो है अध्ययन आगे करते बढ़ते चलिए। नेक्स्ट देखिए फिर आप यहाँ पर जो है वो सभी पक्षियों का वर्णन भी है, जीव जंतुओं के माध्यम से भी है, विभिन्न प्रकार के सांपों का वर्णन भी यहाँ पर है, तो उसे भी आप याद कर लीजिएगा और अपने प्रश्न के उत्तर को लिखिएगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए प्रस्तुत पाठ के आधार पर मालवा की नदियों का वर्णन कीजिए। अब मालवा की नदियों का वर्णन, प्रस्तुत पाठ आपको मालूम है कि पाठ का नाम क्या है, मालवा की नदियों का वर्णन किस पाठ के अंदर आया है, तो आप उत्तर लिखेंगे कि मालवा खाऊ उजाड़ सभ्यता जो है उस पाठ के अंतर्गत आपको क्या करना है भाई, वहां की नदियों का वर्णन करना है। औद्योगिक विकास के फलस्वरूप मालवा में हुए प्राकृतिक परिवर्तनों एवं यहाँ उत्पन्न हुई पर्यावरण संबंधी समस्याओं को उजागर किया गया है। और यहाँ पर जितनी भी नदियां आई हैं, चाहे वो शिप्रा हो, नर्मदा हो, चंबल हो, गंभीर हो, पार्वती हो, काली सिंध, खान, सरस्वती, चंद्रभाग और चोरल आदि दस नदियां आई हैं और उनमें क्या क्या परिवेश परिवर्तन हुए हैं उनका संकेत आप देंगे। एक एक नदी को हेडिंग वाइज उठाते रहिएगा। शिप्रा की क्या विशेषता थी, शिप्रा में इस बार बहुत पानी आया था तो जो है शिप्रा का वर्णन हो गया। नर्मदा के बारे में लेखक ने क्या यहाँ पर लिखा है उसको आपने बता दिया कि इस बार वो अथाह जलराशि से भरपूर दिखी। चंबल, यह नदी भी विंध्य पर्वत के जानापाव पर्वत से निकलकर कहाँ कहाँ बहती हुई आती है, जैसा वर्णन आपने याद किया है। हर नदी के बारे में आप दो दो छोटी छोटी लाइनों में जरूर पंक्तियां याद कर लीजिएगा ताकि कोई विस्तार पूर्वक आपको प्रश्न मिले तो वहां आप उत्तर लिख पाए। नेक्स्ट देखिए आप, गंभीर नदी की बात हुई है, चंद्रभागा की बात हुई है, चोल की बात हुई है यहाँ पर जो है वो, तो सभी नदियों का आप नाम लिख लेंगे। आप यहाँ पर जो है वो इस तरह से आगे बढ़े। क्यों चंद्रभागा को जो है वो हाथी पालक नामक पुल बना यहाँ पर, क्योंकि हाथी पर बैठकर इस नदी को पार किया जाता था। कहाँ ये यशवंत सागर बांध को भर दिया, इस गंभीर नदी के बारे में कहा गया। आप एक बार पढ़कर जरूर याद कर लीजिएगा अपने कंटेंट को और परीक्षा में लिखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब यहाँ तक तो थे आपकी जो जितनी भी आपकी किताबें लगी हुई है उनसे आपको सार रूप में जैसे भी प्रश्न आपको मिले। अब बारी आती है आपकी व्याख्या वाले प्रसंग की, यानी कि आपको दो तो पद्य की व्याख्या मिलेंगी और दो गद्य की व्याख्या मिलेगी। अंक उसके निश्चित हैं कि पांच अंक के लिए आपको व्याख्या लिखनी है।
अब दो, जब आपको व्याख्या मिलेगी तो एक अंश देखिए। श्रृंगार रहा जो निराकार, रस कविता में उच्छ्वसित धार, गाया स्वर्गीय प्रिया संग, भरता प्राणों में राग रंग, रति रूप प्राप्त कर रहा वही, आकाश बदल कर बना मही, हो गया ब्याह आत्मीय स्वजन। और इसके साथ ये पंक्तियां, कोई थे नहीं न आमंत्रण, ना भेजा गया विवाह राग, भर रहा न घर निशी दिवस जाग, प्रिय मौन एक संगीत भरा, नवजीवन के स्वर पर उतरा। पंक्तियों को पढ़कर आपको आसानी से एग्जाम में पता लग जाएगा, परीक्षा हॉल में पता लग जाएगा कि कौन से कवि की पंक्तियां हैं। ये पंक्तियां तो सरोस्मृति से ली गई है और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला इन पंक्तियों के रचनाकार के रूप में हमारे सामने आए हैं। अब इसकी व्याख्या आपको लिखनी है। व्याख्या लिखने का पैटर्न हम बात करते हैं उस पर, तो संकेत सबसे पहले आपको लिखना है, यानी कि जो भी आपको अंश मिल रहा है, चाहे वो गद्य का हो पद्य का हो, संकेत का हेडिंग डालकर आप क्या करेंगे, यहाँ पर उसके प्रथम जो है कुछ शब्दों को लिख देंगे, डैश डैश करके उसके अंतिम पंक्ति के आप किन्हीं भी शब्दों को लिखेंगे जो अंतिम पंक्ति में आए हैं, एंड में जो आए हैं उनसे लिखकर संकेत दे दिया कि हम यहाँ से यहाँ की बात कर रहे हैं, प्रारंभ लिख दिया और अंत के आपने कुछ शब्द यहाँ पर लिखे और अपनी व्याख्या को समेटा। इसके बाद हमेशा आपको संदर्भ लिखना होता है। संदर्भ जो है उसके अंदर क्या लिखेंगे आप, उसके अंदर हमें क्या लिखना है। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग दो में संकलित निराला द्वारा रचित शोक गीत सरोस्मृति के अंश से अवतरित है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला छायावाद के रुद्र महेश शिव कहे जाते हैं, यानी कि संदर्भ में आपको कविता किस किताब से ली गई वो परिचय देना और किस लेखक की किस कवि की है वो परिचय देना है आपको, और उसके बाद उस कवि के बारे में आपको कोई महत्वपूर्ण पंक्ति लिखनी है जो आप जानते हैं। और ये विशेष रूप से आप अच्छे से तैयार कर कर जाइएगा। इसका एक पैटर्न जो सेट है, संकेत ब्लैक पेन से लिखा, संदर्भ आपने ब्लैक पेन से लिखा, फिर प्रसंग, व्याख्या से पहले हमेशा प्रसंग, यानी कि जो पंक्तियां आपके पाठ्यक्रम में आई है, आपके जो परीक्षा हॉल में आपको मिली है, उससे पहले क्या प्रसंग चल रहा था वो छोटी सी जानकारी के रूप में आपको प्रस्तुत करना है। कवि ने प्रस्तुत शोक गीत सरोस्मृति की रचना अपनी पुत्री के आकस्मिक मृत्यु के शोक में डूब कर की है। इस शोक गीत में उन्होंने अपनी पुत्री के बचपन से लेकर विवाह तक के मृत्यु तक की घटनाओं का अत्यंत मर्मस्पर्शी शैली में उसे प्रस्तुत किया है। कवि ने स्पष्ट किया है कि उन्होंने अकेली अपनी पुत्री के युवती होने पर उसका विवाह संपन्न किया। विवाह जो था उसमें न तो बहुत बाहर के लोगों को बुलाया गया, ना ही कोई बहुत अधिक जो है वो क्या किया गई इसमें रीति नीति नियमों की प्रतिपालना की। बहुत ही साधारण तरीके से उन्होंने अपनी पुत्री का जो विवाह किया। और जब पुत्री उनकी सज धज कर आती है, तैयार होकर आती है, तो उस रूप में उन्हें अपनी अर्धांगिनी जो है वो मनोहरा देवी की याद जो आ जाती है, किस रूप में कि पुत्री के रूप में पुत्री ने अपनी माता से वही रूप प्राप्त किया है, वो एक स्वरूप उनके नेत्रों में जो है वो आ जाता है। उस सब का वर्णन इसमें किया गया है। और विवाह एक अलग ही ढंग का था, अलग ही तरीके का था, उस विवाह के बारे में भी बताया गया है। जो भी व्याख्या आपको आती है, जिस रूप में आपने याद की है, वहां पर उसका विस्तार से वर्णन करेंगे, व्याख्या का हेडिंग डालेंगे।
और वही करेंगे। उनकी पुत्री सरोज का श्रृंगार उनकी पत्नी के निराकार स्वरूप की उन्हें याद दिला रहा था। वे आगे लिखते हैं कि उनकी पत्नी का वही निराकार सौंदर्य उनकी कविता में रसधारा के रूप में अभिव्यक्त हुआ है। कवि अपनी पत्नी मनोहरा देवी के प्रेम में आकंठ डूब कर लिखते हैं कि कविता में प्रेम का यह रस सौंदर्य मेरे हृदय में उन प्रेम के क्षणों को सजीव कर रहा है जो मैंने अपनी पत्नी के साथ बिताए थे। कवि कहते हैं कि यही प्रेम मेरे प्राणों में आज भी प्रेम के रंग का संचार कर रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए आगे जब हम बढ़ते हैं तो अब यहाँ पर हम देखेंगे कि यहाँ पर जो निराला है अपने पुत्री के जो उस समय तैयार होकर आती है उस श्रृंगार का वर्णन करते हैं और जैसे ही वो अपनी पुत्री को देखते हैं तो उन्हें लगता है कि उनकी जो पत्नी थी मनोहरा देवी वही रति का रूप धारण कर कर क्या हो गई है, स्वर्गलोक से उतर कर आई है, उसका वर्णन यहाँ पर किया गया है। उसके बाद वे लिखते हैं कि ये विवाह जो था वो सादगीपूर्ण तरीके से विवाह संपन्न हो गया। एक अनोखा विवाह था क्योंकि उसमें कोई आत्मीयजन, रिश्ते, नातेदार, सगे संबंधी आदि आमंत्रित नहीं किए गए थे, इसलिए इस विवाह में कोई भी नहीं आया। घर में दिन रात गाए जाने वाले विवाह के गीत भी नहीं गाए गए थे क्योंकि कोई गीत गाने वाला ही वहां पर नहीं था और न ही विवाह की महिलाओं के द्वारा दिन रात की जाने वाली रस्में भी संपन्न नहीं की गई थी, इसलिए निराला कोई विवाह अद्भुत लगता है। कई दिन पहले से विवाह के घर में मेहमानों की चहल पहल, ठहाके, हंसी आदि गूंजने लगते हैं, परंतु कवि की पुत्री के विवाह में इस प्रकार से कोई दृश्य नहीं देखे गए। कवि कहते हैं कि उसकी पुत्री के विवाह में किसी ने रात्रि जागरण भी नहीं किया। तात्पर्य यह है कि कार्य और रीति रिवाजों की अधिकता के कारण कन्याओं के विवाह में अक्सर इसी प्रकार की स्थितियां जो है पैदा होती रहती है, किंतु सरोज के विवाह में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। उनकी पुत्री सरोज का विवाह अत्यंत सादगीपूर्ण सरल तरीके से संपन्न हुआ। घर में उस समय एक प्यारा सा शांत वातावरण था। इसी शांति में एक आनंद की संगीत लहरी विद्यमान थी जो एक नवयुगल के नव जीवन में अर्थात वैवाहिक जीवन में प्रवेश करने के लिए आवश्यक था। नेक्स्ट आगे बढ़ें। अब जब कविता का हमारा सार पूरा हो जाता है, व्याख्या हम जब लिख देते हैं, तो फिर हम आते हैं विशेष में, और विशेष में भी हम दो पॉइंट बनाएंगे, एक तो भाव सौंदर्य का और एक कला सौंदर्य का। भाव पक्ष में जो भी पंक्ति हमारे सामने आई है उसका मूल भाव हम यहाँ प्रस्तुत करेंगे। प्रस्तुत काव्यांश में कवि निराला ने अपनी पुत्री सरोज के अनूठे विवाह का आकर्षक वर्णन यहाँ पर किया है। विवाह के समय श्रृंगार करने के बाद उनकी पुत्री अपनी माँ के समान दिख रही थी, उस स्थिति का वर्णन भी है। कला सौंदर्य में सबसे पहले हम बात करेंगे भाषा की। सामासिक शब्दावली से युक्त है, संस्कृतनिष्ठ भाषा का प्रयोग किया गया है, भाषा में अद्भुत लाक्षणिकता है। आकाश बदल कर बना मही पंक्ति में लाक्षणिक सौंदर्य देखा जा सकता है। इसके बाद गाया, स्वर्गीया, प्रिया, संग भरता प्राणों में राग रंग में अंत्यानुप्रास अलंकार है, छेकानुप्रास राग रंग में है, अलंकारों का प्रयोग यहाँ पर किया गया है।
और फिर आप जो है यहाँ पर ये भी लिख सकते हैं कि निराला जो है वो क्या है भाई, मुक्त छंद में इसे लिखते हैं। छेकानुप्रास अलंकारों का सुंदर प्रयोग यहाँ पर किया गया है। इस तरह आप कला सौंदर्य को लिखेंगे तो आप सभी को पता चल गया कि आपको व्याख्या किस तरह से लिखनी है। सबसे पहले हम संकेत, संकेत के बाद संदर्भ, जिसमें उस कविता का परिचय और उसको लिखने वाले कवि का परिचय और उसके बारे में विशेष संदर्भ में पंक्ति लिखी जाएगी। उसके बाद प्रसंग आएगा कि कविता में जो हमें पंक्तियां मिली है वहाँ उसके प्रसंग के बारे में हमें चर्चा करनी है तीन चार पंक्तियों में। उसके बाद व्याख्या का हम विस्तार से वर्णन करेंगे। विशेष में आएंगे तो भाव सौंदर्य और हम कला सौंदर्य को अलग अलग पॉइंट डालकर लिखेंगे। पांच नंबर की व्याख्या, इस तरह से आपको पूरे पैटर्न के साथ व्याख्या लिखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जो आपको ये व्याख्या मिलने वाली है, ये जो पूरी व्याख्या है ये कौन से अंश से ली गई है? घनानंद का एक कविता आपको आपके पाठ्यक्रम में मिला है। अब इसकी हमें व्याख्या करनी है। दोनों में से चॉइस है, या तो आप जो है वो आधुनिक कविता में से आपको कोई मिल रहा है उसका आप लिखेंगे, या फिर आपके जो ये कवि हैं उन कवियों की आपको व्याख्या करनी है। तो देख लीजिए कौन सी जो आपको बहुत अच्छी तरह से आती है वही परीक्षा में आप सॉल्व कीजिएगा, व्याख्या लिखिएगा। अब संकेत यहाँ पर भी आप लिखेंगे और आप यहाँ पर संदर्भ देंगे। प्रस्तुत काव्यांश रीतिकाल की रीति मुक्त काव्य धारा के प्रमुख कवि घनानंद द्वारा रचित कवि से अवतरित है। आप अंतरा भाग दो किताब का नाम भी लिख दीजिएगा, हमारी पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग दो से ली गई है। घनानंद हिंदी साहित्य में प्रेम की पीर के कवि के रूप में विख्यात है, ये आप सभी जानते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रसंग है तो यहाँ पर प्रसंग में आप कवि घनानंद जो है वो प्रेम विषयक भाव अभिव्यक्त किए हैं। यहाँ कवि प्रीतम की मिलन और संयोग के प्रति उदासीनता पर उन्हें उपालंब देते हैं, उस स्थिति का चित्रण किया गया है और कह रहे हैं कि प्रियतम के आगमन की प्रतीक्षा में वे जीवन के अंतिम पड़ाव पर पहुंच गए हैं, लेकिन प्रियतम मिलने की कोई कोशिश नहीं कर रहे हैं। तो एक उपालंब, एक शिकायत के रूप में इस कविता की रचना की गई है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं तो फिर व्याख्या है, पूरी व्याख्या को आप लिखेंगे, जैसे जैसे पंक्ति पढ़ते जाएंगे उसका अर्थ आप लिखते जाइएगा। प्रस्तुत काव्यांश में अपने प्रियतम को उपालंब देते हुए कवि घनानंद कह रहे हैं कि हे प्रियतम सुजान, आपने मिलन का जो समय बताया था उससे निकट आए भी कई दिन व्यतीत हो गए हैं, किंतु आपके दर्शन अभी तक मुझे प्राप्त नहीं हुए हैं। ऐसा प्रतीत होता है जैसे आप उठकर मिलने के लिए आने में भी आलस्य कर रहे हैं। आप हर कार्य में श्रेष्ठ हैं, इसी प्रकार आलस्य करने में भी आप स्वयं को श्रेष्ठ ही प्रदर्शित कर रहे हैं। कवि कहते हैं कि मैं दीर्घ काल से अपने प्राणों को पकड़ पकड़ कर अर्थात रोक रोक कर उन्हें अपने सुंदर प्रियतम के आने का आश्वासन दे रहा हूँ, नहीं तो मेरे प्राण कब के निकल गए होते। फिर आपने पूरा जो है वर्णन पढ़ लिया, आप लिख लेंगे इसे। विश्वास टूटता जा रहा है, आपके मिलन की कोई संभावना मुझे दिखाई नहीं दे रही है, आपके द्वारा आगमन के लिए दिए गए झूठे आश्वासनों को पूर्ण नहीं किया है। यही कारण है कि अब आपके झूठे आश्वासनों पर मेरे हृदय में आनंद के बादल नहीं गिरते हैं, अर्थात मेरे हृदय में आनंद ही उत्पन्न कर सकेंगे। चलें आगे। विशेष भाव सौंदर्य में आपको इस व्याख्या से संबंध रखने वाले दो मूल भाव जो आपको बहुत आसानी से समझ में आए वो आप लिखिएगा। भावपूर्ण चित्रण किया गया है और यहाँ पर घनानंद का जो एकनिष्ठ प्रेम है उसका चित्रण किया गया है। नेक्स्ट देखिए, कला सौंदर्य में ब्रज भाषा का कोमलकांत प्रयोग किया गया है, भाषा में अनुप्रासिकता है। इस काव्यांश की प्रस्तुति कौन से छंद में की गई है? कवित छंद में की गई है। रस कौन सा है? वियोग श्रृंगार है। गुण कौन सा है? माधुर्य है। अवधि आसपास जैसे जैसे आपको अलंकार मिलते जा रहे हैं वैसे आप लिखिएगा कौन से अलंकार में कौन से अनुप्रास अलंकार का वर्णन किया गया है। कहीं कहीं गही गही में आपके पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। इस तरह से कला सौंदर्य को पूरा करेंगे। अब आपकी आती है दो आपको पद्य की व्याख्या मिली, इसमें से एक व्याख्या आपको करनी है। इसी तरह दो गद्य की व्याख्या मिलने वाली है और दो गद्य की व्याख्याओं का विस्तार करेंगे। ये आपको जो मिली व्याख्या ये आपके किसमें से ली गई है, वैसे तो पंक्तियां पढ़ने के बाद आप स्वतः ही अनुमान लगा लेंगे क्योंकि आपने पढ़ा है, आपको याद है कि ये पाठ किस लेखक का है, और उसके बाद इसका वर्णन करेंगे। तो देखिए किस रूप में अंश आपके सामने है ही, मैं समझती हूँ कि आपने इसे रीड आउट कर लिया होगा। अभी भी मानव संबंधों के पिंजड़े में भारतीय जीवन जो विहग बंदी है उसकी बात यहाँ पर की गई है। यहाँ पर पराधीनता और पराभव का पाठ पढ़ाते हैं, ये दृष्टा नहीं, इनकी आंखें अतीत की ओर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखिए किसके लिए कहा गया है ये ऐसा। तो संकेत यहीं से शुरू हमने कर दिया। संकेत आपको एज it is लिखना है, चाहे वो गद्य की व्याख्या हो या पद्य की हो। संदर्भ भी आपको लिखना है। प्रस्तुत गद्य पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग दो में संकलित डॉक्टर रामविलास शर्मा द्वारा रचित निबंध यथास्मे रोचते विश्वम से अवतरित है। डॉक्टर रामविलास शर्मा प्रगतिशील लेखक हैं। हर लेखक की आप कोई मुख्य बात भी यहाँ पर लिखेंगे। इसके बाद पूरा प्रसंग आप कि इस प्रसंग में क्या बताया गया है, भारतीय परिवेश में मानवीय संबंधों को पिंजरे में कैद बताया गया है, उस पीड़ा को अभिव्यक्त किया गया वो है। पूरा व्याख्या का विस्तार किया गया है। एक एक पंक्ति आप पढ़ते चले जाएंगे और व्याख्या का विस्तार से आप वर्णन यहाँ पर लिखेंगे ही। जैसा जो भी पाठ आपको मिलने वाला है, पंक्ति पढ़ी और उसका विस्तार आप गद्य में लिखते चले गए। इसके बाद देखिए आपको फिर व्याख्या का विस्तार करना है, तो यहाँ पर व्याख्या का विस्तार चल रहा है। आप इसे जरूर एक बार पढ़ लीजिएगा, रीड आउट कर लीजिए आप इसे। मैं स्किप करके आगे की ओर बढ़ती हूँ। देखिए फिर आपकी यहाँ तक व्याख्या ही चली। इसके बाद विशेष, विशेष में आप जो है मूल भाव के रूप में दो पॉइंट बना लीजिएगा कि इस निबंध में लेखक ने क्या अपनी पीड़ा को अभिव्यक्त किया है, दो पॉइंट में लिख दिया। फिर आप कलात्मक सौंदर्य की तरफ आ जाइएगा। खड़ी बोली का तत्सम भाषा का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। इसके बाद कौन सी शैली है, विवरणात्मक शैली है, वर्णात्मक शैली है, भावात्मक शैली है, इसका आप लिखिएगा। अगर आपको यहाँ पर शब्द प्रयोग संस्कृत के मिल रहे हैं तो वो आपने लिखे, तत्सम लिखे आपने, तत्सम वही संस्कृत के शब्दों का तद्भव उद्देश्य, जैसे अंग्रेजी के शब्द आपको मिलते जा रहे हैं शब्द प्रयोग में आप वो डालिएगा। सूत्रात्मक शैली का प्रयोग है तो वो आपने लिखा। इस तरह से आप भाव सौंदर्य, मूल जो है संवेदना या फिर कला पक्ष को लिखिएगा हेडिंग डालकर। नेक्स्ट फिर आपके सामने एक दूसरी व्याख्या आएगी, दूसरे किसी लेखक के पाठ का उसमें वर्णन किया गया होगा। तो ये जो आपके सामने पंक्ति आई है ये कुटज की आई है और कुटज जो है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का है। आप पंक्तियां पढ़कर, क्योंकि आपने तो वर्ष भर जो है वो वर्णन किया है, अध्ययन किया है, आपने पढ़ा है, तो आपको पता लग जाएगा जैसे कोई अंश सामने आएगा कि कौन से लेखक का है, तो कुटज में से पंक्तियां ली गई है। फिर आप क्या लिखेंगे, यहाँ पर संकेत लिखेंगे। संकेत लिखने के बाद फिर आप संदर्भ लिखेंगे। संदर्भ अब आपको पता चल गया है कैसा आपको संदर्भ लिखना है, वैसे आप संदर्भ लिखेंगे। वहां पर लेखक के विषय में कोई मुख्य बात भी आप जरूर वहां पर उल्लेख करेंगे। इसके बाद प्रसंग डालेंगे, यानी कि जो अंश हमें दिया गया है वो प्रसंग क्या चल रहा है, उससे पहले क्या चर्चा चल रही थी, उसका आप कुछ पंक्तियों में यहाँ वर्णन करेंगे। और जैसे जैसे आप पंक्ति पढ़ते जाएंगे व्याख्या में आप उसका विस्तार करते चले जाएंगे, क्योंकि आपने जब पाठ पढ़ा तो इसका विस्तार आपने अध्ययन जरूर कर लिया है और आप एक बार जरूर देख लें कि किस में से हमें अपनी व्याख्याएं मिलने वाली है। नेक्स्ट पूरा वर्णन आपके सामने है, किस तरह से युग दृष्टा जो ब्रह्म ऋषि याज्ञवल्क्य है उनके माध्यम से क्या बताया गया है, वो आप यहाँ पर चर्चा करेंगे, लिखेंगे। और उसके बाद हम विशेष की ओर आ जाएंगे। विशेष में फिर यहाँ पर दो पॉइंट हम मूल भाव के लिखेंगे और मूल भाव का मतलब जो इस निबंध की दो महत्वपूर्ण बातें हैं उनका हम उल्लेख करेंगे। और फिर उसके बाद हम जो है कलात्मक पक्ष की ओर आएंगे, शिल्पगत सौंदर्य की ओर आएंगे। शिल्पगत सौंदर्य भी लिख सकते हैं आप यहाँ पर। भाषा का बताएंगे, सरल और प्रभावपूर्ण भाषा का प्रयोग किया गया है और संस्कृत निष्ठ भाषा भी यहाँ पर अपनाई गई है, उसे आप लिखेंगे। भावात्मक और विवेचनात्मक शैली के दर्शन होते हैं, सहज सरल खड़ी जो है वो भाषा में इसका प्रयोग किया गया है। आगे चले नेक्स्ट देखते हैं। देखिए अब नेक्स्ट और आपका अंतिम प्रश्न है, निबंध आपको जरूर मिलेगा, जनरल हिंदी में भी आपको निबंध मिलेगा और जो साहित्यिक हिंदी है, हमारा हिंदी साहित्य है, उस विषय में भी आपको निबंध मिलने वाला है। निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर सारगर्भित निबंध लिखिए। मल्टीपल चॉइस में आपको शीर्षक मिलेंगे, जिस शीर्षक की अच्छी तरह आपने तैयारी की है उस शीर्षक पर आप निबंध लिखकर आएंगे। 300 शब्दों में आपको लिखना है, 3-4 पेज में आप लिखिएगा इसे। राष्ट्र निर्माण में युवाओं की भूमिका, राजस्थान के पर्यटन स्थल और मोबाइल फोन वरदान या अभिशाप है, राष्ट्रभाषा हिंदी वर्तमान स्वरूप और समस्याएं। इस तरह से आपको जो है अपना हिंदी साहित्य का पेपर इस रूप में मिलेगा। प्रश्न कहीं से भी आ सकते हैं, फॉर्मेट आपको पता है। आपको इस प्रश्न पत्र के माध्यम से आपके आगे अध्ययन करने में सुविधा रहेगी। आप जरूर इसे देखिएगा। इसके अकॉर्डिंग आप ये भी देखना कि कौन सा आपका पक्ष मजबूत है, कौन सा भी कमजोर है, कौन सा हमें भी पाठ पढ़ना है, किसको हमें अच्छी तरह से देखना है, साहित्यिक परिचय में हमारा क्या छूट गया, कौन सी कविता की मूल संवेदना, शिल्पगत सौंदर्य भी आपको तैयार करना है। आपकी परीक्षा 10 अप्रैल को होने वाली है। उस परीक्षा में आपके और विषयों की तैयारी हो गई और हिंदी विषय के लिए आपने जितना भी समय अपना बचा कर रखा है उस समय के अकॉर्डिंग आप अपने विषय वस्तु का अच्छे से अध्ययन करें, बहुत अच्छे से आप प्रेजेंटेशन कर कर आएँ, ब्लैक पेन लेकर जाएं, हेडिंग आप ब्लैक पेन से लिखें, फ्लो चार्ट से अपने उत्तर को लिखें, चारित्रिक विशेषताओं को फ्लो चार्ट से लिखें, व्याख्याओं को बहुत सुंदर ढंग से प्रस्तुत करें, निबंध के जो हेडिंग है उनको हाईलाइट करें, आपकी प्रश्न पत्र में, विषय वस्तु में जो भी प्रश्न मिल रहे हैं उस कंटेंट में आपकी तरफ से क्या महत्वपूर्ण जानकारी आप परीक्षक को दे रहे हैं उसको भी आप हाईलाइट कीजिएगा, ताकि परीक्षक जो है वो आपकी कॉपी पर मंत्रमुग्ध हो जाए और वो आपकी कॉपी में आपके लेखन के अनुरूप आपको अंक देता चले। आपको बहुत सारी अग्रिम शुभकामनाएं, बहुत सारा आपको बेस्ट ऑफ लक कि आप अपने हिंदी साहित्य के पेपर की अच्छी तैयारी कीजिए ताकि परीक्षा में आपको फुल में से फुल अंक मिले और हिंदी साहित्य में भी आप जो है इतिहास को रचें। कहीं कहीं आपके भी जो है वो सौ में से सौ अंक आपको मिल जाए। अगर आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो तो आप भी नया इतिहास रच सकते हैं। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद।